हेलो बच्चों, और बेटा लोग कैसे हो आप लोग? मैं आपका अपना रामरतन द्विवेदी आरआरडी सर आज फिर आया हूं एक चैप्टर लेके, थर्मोडायनेमिक्स। एक्चुअली में चैप्टर की जहां तक बात की जाए बेटा, तो क्रैश कोर्स में ये इंक्लूडेड नहीं था ना, एक्चुअली बड़ा चैप्टर है। लेकिन भाई साहब आप लोगों के इतने मैसेज आए, इतने फ़ोन आए, वो यूट्यूब में तो आई पर्सनल फ़ोन मैसेज, सर थर्मोडायनेमिक्स पढ़ा दीजिए सर, उसमें कुछ नहीं समझ में आ रहा। तो ठीक है भाई, अब बच्चों का प्यार जो मिल रहा था तो उसका जो है भरपाई तो करनी पड़ेगी ना। तो एक्चुअली में क्या हो रहा है कि ना बेटा, आजकल क्या लाइव क्लासेस इतनी हो रही हैं कि टाइम रिकॉर्डिंग का मिल ही नहीं पा रहा, नहीं तो मैं पहले ही रिकॉर्ड कर देता ना। अभी रात के डेढ़ बजे हैं, ठीक है, बच्चे को सबको सुला के कि तुम लोग सो आराम से ना, फिर अपन रिकॉर्डिंग करेंगे। तो आज करते हैं कुछ, एक क्लास तो कर ही देंगे, फिर धीरे धीरे करके आपको पढ़ा दूंगा, गारंटी। और गारंटी है Physics, Physics और Chemistry में एक क्वेश्चन गलत नहीं होगा थर्मोडायनेमिक्स का, शानदार ना बेटा। तो चलो स्टार्ट करते हैं थर्मोडायनेमिक्स। देखिए थर्मोडायनेमिक्स में क्या है, जो बेसिक पार्ट है ना वो आप पढ़ लीजिएगा। सिस्टम क्या होता है, सराउंडिंग क्या होता है, ओपन सिस्टम क्या होता है, क्लोज सिस्टम क्या होता है, आइसोलेटेड सिस्टम क्या होता है, ये आप पढ़ लीजिएगा, कोई पूछता भी नहीं है, ठीक है। मेडिकल में थोड़ा मोड़ा कोई पूछ लेता है, आईटी में कोई नहीं पूछता, ठीक है बेटा। सो हम लोग स्टेट जो स्टार्ट करेंगे वो स्टार्ट करेंगे बेटा state function and path function से, ठीक है। So state function and path function की बात की जाए कि state function and path function, वैसे तो एक बात बताऊं, ये भी कोई बहुत पूछा नहीं जाता है, लेकिन स्टेट फंक्शन कभी कभी पूछ लेता है। तो state function and path function क्या है, बहुत थोड़ा सा इसमें क्या है ना, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो अगर क्लिक नहीं करता तो क्वेश्चन गलत हो जाता है। होता क्या है, स्टेट फंक्शन क्या है, ध्यान सुनिएगा। स्टेट फंक्शन ये होते हैं कि ऐसे फंक्शन जो प्रोसेस की इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन पे डिपेंड करता है, पाथ पे डिपेंड नहीं करता, यानी पाथ इंडिपेंडेंट। क्लियर? यानी the function which depends only on the initial and final position of the process, not on the path by which the process was carried out. Clear है भाई? लिखेंगे नहीं बहुत ना, समझ लीजिएगा कि ऐसा फंक्शन जो केवल इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन पे डिपेंड करता है, उसे पाथ से कोई लेना देना नहीं है, उन्हें हम स्टेट फंक्शन कहते हैं। क्या समझ में आ गया? स्टेट फंक्शन क्लियर हो गया। अब ध्यान सुनिए, होता क्या है कि देखिए, जैसे आपसे कहा जाए ये प्रेशर है बेटा, ये वॉल्यूम का कर्व है, यहां पे A है, यहां पे B है। ध्यान सुनिएगा, आपको क्या करना है, बेसिक है, बहुत बेसिक है, क्वेश्चन बना देगा और आपका गलत हो जाएगा। क्या करना है कि A से B जाना है आपको, कहां जाना है, A से B। A से B जाने के अपन इसमें बेटा तीन रास्ते बनाते हैं। एक ये हो गया A से B, एक आपका ये हो गया और एक आपका बेटा ये हो गया। क्या तीन रास्ते क्लियर हैं? इसको वन रास्ता देते हैं, इसको टू देते हैं और इसको थ्री देते हैं। ए से बी हम तीन रास्ते से गए, क्लियर। अच्छा, यहां का प्रेशर जो था बेटा P1 और यहां का वॉल्यूम V1, यहां का प्रेशर P2 और वॉल्यूम V2। ध्यान से सुनिएगा, अगर अपन बात करें डेल P, कौन से रास्ते का, वन रास्ते का, डेल P फर्स्ट पाथ का, तो फर्स्ट पाथ का डेल P क्या लिखिएगा, P1 minus P2, positive लेना है अपने को ना। डेल P सेकंड रास्ते का देखिएगा तो ये भी P1 minus P2 आएगा, एंड डेल P थर्ड रास्ते का देखिएगा बेटा तो ये भी P1 minus P2 आएगा। यानी क्या समझ में आया कि डेल P का वैल्यू पाथ पे डिपेंड नहीं कर रहा है। देख लो सामने है आपका, चाहे आप फर्स्ट रास्ते से जाइए, चाहे सेकंड से जाइए, चाहे थर्ड से जाइए, क्या डेल पी का वैल्यू सेम है सब में? अगर डेल पी का वैल्यू सेम है तो क्या ऐसा नहीं लग रहा डेल पी स्टेट फंक्शन होना चाहिए? चेक करो, क्या इसमें डेल पी को स्टेट फंक्शन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? तो एकदम से अंदर से आवाज आएगी, हाँ यार होना तो चाहिए। यहां यही बेसिक पॉइंट है। क्या है, ध्यान से सुनिएगा कि अगर ध्यान सुनिएगा, if f is a state function, ध्यान से, f is a state function, then then the value of then the value of del f will be path independent. ध्यान से देखो कि अगर f स्टेट फंक्शन है तो डेल f का वैल्यू पाथ इंडिपेंडेंट होगा। देख लो, कहने का मतलब ये, उल्टा सोचो कि अगर डेल f का वैल्यू पाथ इंडिपेंडेंट है तो स्टेट फंक्शन क्या होगा, डेल f या f? जल्दी बोलो क्या होगा? F is a state function. इसका मतलब कि डेल p का वैल्यू पाथ इंडिपेंडेंट है, तो इसका मतलब हुआ कि P is a state function, ना कि डेल पी। ध्यान से, P is a state function, pressure is a state function, del P state function नहीं है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, समझिएगा। अच्छा, जैसे ध्यान से एग्जाम्पल आप लिख सकते हैं इसमें, देखो प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर, ठीक है, जी एच यू जी याद है, Gibbs free energy, enthalpy, internal energy, entropy, ETC. कहेगा कि ए से बी जाने के दो रास्ते हैं जिनमें डेल एस का वैल्यू सेम है, एंट्रोपी चेंज क्या है, सेम है, तो इसका मतलब क्या entropy is a state function? क्या entropy is a state function कि change in entropy is a state function? सोच के देखो, entropy is a state function. देखो समझो, जैसे और आपको देखना, अगर अपन बात करें, समझिएगा, suppose C solid plus half O two gives CO gas, clear है बेटा? और इस रिएक्शन का एंथैल्पी चेंज मान लीजिए माइनस एक्स वन है, ठीक है। दूसरा प्रोसेस आया CO plus half O two gives CO two, del H का वैल्यू आया माइनस एक्स टू, क्लियर है? एक अलग से प्रोसेस लिखते हैं, C solid plus O two gives CO two और डेल एच का वैल्यू आता है इसमें माइनस एक्स थ्री। सपोज, आप ध्यान सुनिएगा, तीन प्रोसेस हैं, इन दो प्रोसेस को जोड़ दें, अगर इन दोनों रिएक्शन को आप जोड़ के देखो, अगर इन दोनों रिएक्शन को आप जोड़ देते हो, ऐड कर देते हो, तो ये रिएक्शन आ जाएगी। यानी एक तो तरीका है कि CO2 बनाने का कि C solid O2 direct CO2, पहला रास्ता हुआ C सॉलिड से CO2 बनाने का फर्स्ट पाथ हुआ। दूसरा है कि भाई दो स्टेप में बना लो, ऐड करके देखो C solid plus O2 किससे CO2 आ रहा होगा। अच्छा, इन दोनों रिएक्शन को जब ऐड करोगे तो minus x one minus x two equal to minus x three आएगा। यानी मान लो सपोज आपको गिवन है, गिवन कि minus x one minus x two equal to minus x three, यानी x one plus x two equal to x three. This means, this means बताओ, यानी क्या डेल एच का वैल्यू पाथ पे डिपेंड नहीं कर रहा? चेक कर लो, डेल एच का वैल्यू पाथ पे डिपेंड नहीं कर रहा, तो डेल एच स्टेट फंक्शन हुआ कि एच। दिस मींस, ध्यान से, H is a state function. ये है भैया कहानी स्टेट फंक्शन की।
H is a state function. Check करो, डेल एच का वैल्यू पाथ पे डिपेंड नहीं कर रहा था, लेकिन डेल एच स्टेट फंक्शन नहीं है। ध्यान रखना बेटा, डेल एच स्टेट फंक्शन नहीं है, स्टेट फंक्शन क्या है? एच। तो अगर डेल एस का वैल्यू पाथ पे डिपेंड, डेल एस मतलब एंट्रोपी चेंज, अगर एंट्रोपी चेंज का वैल्यू पाथ पे डिपेंड नहीं कर रहा है, डेल एस का वैल्यू पाथ पे दोनों डेल एस सेम आ रहा है, इसका मतलब डेल एस स्टेट फंक्शन नहीं है, S is a state function. Clear है? ध्यान रखना बेटा, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। तो ये हो गया। अच्छा, स्टेट फंक्शन हो गया। अब स्टेट फंक्शन के बाद अगर हम समझें कि पाथ फंक्शन क्या होते हैं, तो पाथ फंक्शन सिंपल, ध्यान सुनिएगा, पाथ फंक्शन ऐसे फंक्शन है जो इनिशियल और फाइनल पोजीशन पे तो करते ही, साथ ही साथ पाथ पे भी करते हैं, जैसे हीट एंड वर्क। तो ये बात समझ में आ गई कि स्टेट फंक्शन क्या होते हैं, बात क्लियर हो गई बेटा। पाथ फंक्शन क्या होता है, पाथ फंक्शन क्या होते हैं समझो, the function which depends initial and final position of the process and also depends on the path by which the process was carried out. Clear? जैसे पाथ फंक्शन के एग्जांपल लिख सकते हैं आप, हीट एंड वर्क, ये जो है ये पाथ फंक्शन के एग्जांपल है। मतलब इनिशियल फाइनल पे तो डिपेंड करते ही हैं, साथ ही साथ पाथ पे भी करते हैं जिस पाथ से प्रोसेस लिया गया है। क्या बात क्लियर है? देख लीजिए। तो स्टेट फंक्शन, वैसे तो स्टेट फंक्शन में और भी पढ़ा सकते हैं, बट जरूरत नहीं है क्योंकि अपने syllabus में देखो जहां तक बात करें आइलर्स थ्योरम होती है, जरूरत syllabus में है नहीं। तो अपन ने कहा कि heat and work path function है। स्टेट फंक्शन की आपको डेफिनेशन क्लियर हो गई कि स्टेट फंक्शन क्या होते हैं, ये बात समझ में आ गई, क्लियर है, इसमें कोई डाउट नहीं है। चलो अब आगे बात करें, देखो आगे बात करें कि भाई हीट एंड वर्क ये क्या होता है, पढ़ा है ऊपर हेडिंग तो इसी के बारे में पढ़ लेते हैं। हीट एंड वर्क होता क्या है, किसे हम हीट कहते हैं, किसे वर्क कहते हैं। तो एक्चुअली में heat and work both are boundary phenomena. Heat and work both are boundary phenomena, ठीक है भाई। बाउंड्री फिनोमिना, बाउंड्री का मतलब क्या होता है, बाउंड्री जैसे कंटेनर होता है, क्लोज कंटेनर, तो उसके जो वॉल होती है वो बाउंड्री है एक प्रकार से। तो ये क्योंकि जो भी हीट का ट्रांसफर होता है वो बाउंड्री के थ्रू होता है, जो भी वर्क होता है वो बाउंड्री के थ्रू होता है। तो heat and work are boundary phenomena, एक तो ये समझ में आ गया। दूसरा, heat and work both are forms of energy, ठीक है, ये एनर्जी के फॉर्म है, clear, both are forms of energy, ठीक है। अब ये हुआ कि चलो ठीक है एनर्जी के फॉर्म है, क्लियर। अब अगर एनर्जी के फॉर्म है तो फिर हीट क्या होती है, वर्क क्या होती है। तो ध्यान सुनना कि हीट क्या होती है। अगर हम हीट की बात करें, हीट, तो हीट क्या है समझिएगा, हीट क्या होता है, ध्यान सुनना, इसमें क्या होता है, एक्सचेंज ऑफ एनर्जी या transfer of energy due to temperature difference is known as heat. Clear? कहने का मतलब ये कि transfer of energy due to temperature difference, समझो, transfer of energy due to temperature difference is known as heat. ये देखो, क्लियर? एनर्जी का फॉर्म समझ में आ गया कि जो एनर्जी का ट्रांसफर होता है due to temperature of, due to difference in temperature, उसको हम लोग हीट कहते हैं। क्लियर? एंड वर्क जो होता है, समझिएगा, वर्क, वर्क क्या होता है, वर्क को क्या कहेंगे कि other forms of energy except heat, other forms of energy except heat is known as work. Clear है भाई? यानी हीट के अलावा जितना भी एनर्जी है सब क्या है भाई, वर्क है। क्लियर? ध्यान से, क्लियर है? वर्क समझ में आ गया? अच्छा, हीट और ध्यान सुनना, ये आईटी में एडवांस में क्वेश्चन आ चुका है, एजर्शन रीजन में। हीट और वर्क दोनों एक दूसरे में कन्वर्ट हो सकते हैं, यानी हीट वर्क में कन्वर्ट होता है, वर्क हीट में कन्वर्ट होता है। ऐसे क्यों? ऐसे बोलते हैं कि हीट और वर्क का जो आपस में कन्वर्जन है वो नेचुरल और सिमेट्री है, सिमेट्री नहीं है। सिमेट्री का मतलब होता है कि जितना हीट वर्क में कन्वर्ट हो उतना ही वर्क हीट में कन्वर्ट हो, ऐसा कभी नहीं होता। समझो कैसे? जो वर्क है, समझना बेटा, वर्क को हीट में लगभग आप 100% कन्वर्ट करा सकते हो, लेकिन हीट से वर्क लेस देन 100% आता है। मतलब work can be converted into heat with 100% efficiency. Work can be converted into heat with 100% efficiency, but heat cannot be converted into work with 100% efficiency. यानी हीट को आप वर्क में 100% कन्वर्ट नहीं करा सकते, लेकिन वर्क को 100% हीट में कन्वर्ट करा सकते हो। इसलिए क्योंकि वर्क को 100% हीट में कन्वर्ट करा सकते हैं तो वर्क को हम लोग बोलते हैं high grade energy. Work is a high grade energy and heat is a low grade energy. समझो, ये जो वर्क है इसको हम लोग बोलते हैं it is a high grade energy and it is a low grade energy.
ये देखिए क्लियर। तो हीट एंड वर्क समझ में आ गया, क्लियर बेटा, हीट एंड वर्क क्लियर हो गया। अब अपन बात करते हैं टाइप्स ऑफ वर्क। देखिएगा types of work, types of work की अगर बात की जाए, टाइप्स ऑफ वर्क, तो पहला जो होता है electrical work done, electrical work done. जो इलेक्ट्रिकल वर्क डन है डब्ल्यू इलेक्ट्रिकल, ये होता है बेटा V I T, V I T, V voltage, I ampere में करंट, टी सेकंड में टाइम। दूसरा होता है gravitational work done, gravitational work done. वैसे जरूरत नहीं है इनकी, लेकिन ये कि भाई ठीक है पढ़ रहे हैं तो पढ़ ही लेते हैं। ये होता है एमजीएच के बराबर। एंड तीसरा होता है आपका mechanical work done, mechanical work done. जो मैकेनिकल वर्क डन है, ध्यान से, ये होता है बेटा, देखो मैकेनिकल वर्क डन एक्चुअली में क्या होता है कि जो मैकेनिकल वर्क डन आप Physics में पढ़ते होगे, वो पढ़ते होगे इंटीग्रल पीडीवी, याद है इंटीग्रल पीडीवी, क्योंकि अभी थोड़ी देर में हम लोग बात करेंगे Physics और Chemistry में साइन कन्वेंशन में फर्क है, ठीक है। तो Chemistry में क्या करते हैं, माइनस लगा देते हैं, क्लियर। एफ डॉट डी एस है बेटा, ये एफ डॉट डी एस ये उस पीडीवी में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। याद रखना Chemistry में हम फॉर्मूला जो लिखेंगे वो लिखेंगे माइनस इंटीग्रल माइनस पीडीवी। अभी बात करेंगे इसकी, बस अभी समझ लो, बस होता है, ठीक है, ठीक है बेटा। तो टाइप्स ऑफ वर्क डन समझ में आ गया भाई कैसे कैसे होता है। अब देखो टाइप्स ऑफ वर्क डन समझने के बाद ध्यान सुनिएगा, अब आगे हम लोग और बढ़ते हैं ध्यान से। तो इसके बाद हम लोग बेटा बात कर रहे हैं कि भाई sign convention of heat and work.
Sign convention of heat and work. अगर साइन कन्वेंशन की बात की जाए कि यार हीट एंड वर्क का साइन कन्वेंशन क्या होता है, ध्यान सुनिएगा। एक्चुअली में होता क्या है कि जो साइन कन्वेंशन है वो Physics और Chemistry का अलग-अलग है, ठीक है। Physics का साइन कन्वेंशन अलग है, Chemistry का साइन कन्वेंशन अलग है। अभी होता क्या है एग्जैक्टली में, अगर हम ये बात करें कि यार एग्जैक्टली में साइन कन्वेंशन क्या होता है, तो देखो, अगर देखो हीट की बात करें, sign convention of heat, sign convention of heat की बात करते हैं तो देखो ध्यान रखना, Physics और Chemistry दोनों में साइन कन्वेंशन सेम होता है। हीट के साइन कन्वेंशन में कोई फर्क नहीं होता। कैसे, क्या होता है, ध्यान सुनिएगा। Heat released from the system, heat released from the system will be negative and heat absorbed by the system will be positive. ये है हीट का साइन कन्वेंशन, चाहे Physics हो चाहे Chemistry हो। चेक करो बेटा, क्लियर? चाहे Physics हो चाहे Chemistry हो, ये साइन कन्वेंशन है हीट का। क्लियर? अब आया वर्क डन का साइन कन्वेंशन क्या है। देखो एग्जैक्टली में क्या होता है कि अगर हम साइन कन्वेंशन की बात करें कि यार साइन कन्वेंशन Physics में अलग है, Chemistry में अलग है, कैसे समझा जाए, समझ ही नहीं आता। बहुत आराम से समझिएगा। एक्चुअली में क्या होता है कि हम लोग जो Chemistry में बात करते हैं उसमें अपन फॉर्मूले में ही माइनस पीडीवी कर देते हैं, ठीक है। अच्छा, ऐसा क्यों होता है? क्या होता है कि Physics में आइडियल सिचुएशन मान के काम होता है, ठीक है बेटा। अच्छा, क्या होता है, रेफरेंस का भी फर्क होता है। रेफरेंस का, रेफरेंस का फर्क कैसे होता है समझो। क्या होता है कि जैसे हम लोग जब Physics में बात करते हैं तो रेफरेंस उसमें मानते हैं गैस। रेफरेंस क्या मानते हैं बेटा? गैस, ठीक है। रेफरेंस जो है क्या ट्रीट करते हैं भाई Physics में, रेफरेंस को मानते हैं गैस, और हम लोग रेफरेंस मानते हैं एक्सटर्नल एजेंट को। किसको मानते हैं? एक्सटर्नल एजेंट को। यानी होता क्या है एग्जैक्टली में, अगर वर्क डन की बात की जाए, ध्यान सुनिएगा, W Physics इक्वल टू होता है माइनस क्या इंटीग्रल पी डीवी। अच्छा यहां पे ध्यान रखना, ये जो पी है ना बेटा, ये होता है पी गैस डीवी। ये देखो फर्क है, यहां पे पी गैस है। और जो Chemistry की बात करते हैं हम, तो W जो Chemistry में लिखते हैं, ध्यान से सुनिएगा, ये होता है माइनस पी एक्सटर्नल डीवी। ये देखो, और ये पी एक्सटर्नल जो है ये एक्सटर्नल प्रेशर है। क्या है? एक्सटर्नल प्रेशर। यानी जो भी Chemistry में वर्क डन होता है होता है माइनस पी एक्सटर्नल डीवी। यानी हम रेफरेंस मानते हैं एक्सटर्नल प्रेशर को। क्लियर? आप समझो, ध्यान सुनो। जैसे ये कंटेनर है, यहां गैस है, ठीक है बेटा, पिस्टन लगा है, ठीक है। सो यहां पे गैस है तो इसका प्रेशर है पी गैस, ठीक है। यहां पे पी एक्सटर्नल काम करता है, ये देखो यहां पे क्या काम करता है, पी एक्सटर्नल। अगर समझो if P external greater than P gas होगा, सोचो अगर पी एक्सटर्नल का वैल्यू पी गैस से ज्यादा होगा तो यहां पे ये हो जाएगा कंप्रेशन। सोचो जल्दी से क्या हो जाएगा, कंप्रेशन। चेक करो, क्लियर? हाँ, तो क्या बात करते हैं कि अगर पी एक्सटर्नल, सोचो बाहर का प्रेशर, प्रेशर के ऊपर जो प्रेशर हो ज्यादा है तो क्या कंप्रेशन हो जाएगा। And if P external less than P gas होगा तो ये बेटा एक्सपेंशन हो जाएगा। ये देखो एक्सपेंशन, क्लियर? तो पी एक्सटर्नल पे भी डिपेंड करता है। अच्छा, Physics में पी एक्सटर्नल की बात नहीं करते, ये फर्क है। सो, अब देखो, अगर देखो ध्यान सुनना, अगर मान लो पी कांस्टेंट सपोज, तो W Physics जो होगा, ध्यान एक लाइन में आ जाएगा, क्या लिखोगे, P V two minus V one. Check करो, इंटीग्रल पी डीवी था ना, पी बाहर ले लो, dV V two minus V one हो गया, यहां से V one V two limit थी बेटा। तो यहां से देखो कि if V two greater than V one, इसका मतलब क्या हो गया, एक्सपेंशन। एक्सपेंशन का मतलब होता है वॉल्यूम का बढ़ना। तो अगर V2 greater than V1 है तो क्या W पॉजिटिव आएगा, चेक करो, Physics के केस में। क्लियर? यानी एक्सपेंशन में वर्क डन क्या होगा? पॉजिटिव। क्लियर? वर्क डन क्या होगा? पॉजिटिव Physics में। लेकिन अगर यही W Chemistry की बात की जाए, एक मिनट में आंसर आएगा, क्या लिखिएगा? Minus P V two minus V one. ये देखो, अच्छा वी टू का वैल्यू वी वन से बड़ा है, यानी अंदर हो गया पॉजिटिव, बाहर लगाया माइनस, तो if V two greater than V one then W क्या हो जाएगा? निगेटिव। ये देखो, यानी Chemistry में एक्सपेंशन वर्क डन निगेटिव होता है। चेक करो तो देखो, अगर अपन बात साइन कन्वेंशन की करें, चेक करना बेटा, अगर बात साइन कन्वेंशन की करें तो साइन कन्वेंशन में ये बात क्लियर हो गई कि एक्सपेंशन अगर हो रहा है तो Physics में वर्क डन पॉजिटिव होता है। अच्छा, अगर कभी आप भूल जाओ, मान लो भूल गए, क्योंकि भूल जाते हैं, याद ही नहीं रखते, तो जब भी क्वेश्चन आए, क्योंकि क्वेश्चन में भी ध्यान रखना पड़ता है, क्वेश्चन Physics का है कि Chemistry का है, तो करना क्या है, ध्यान से फॉर्मूला याद रखो। Physics में पीडी भी लिखते हैं और Chemistry में माइनस पीडी भी लिखते हैं, साइन कन्वेंशन अपने आप आ जाएगा, चेक कर लो, ठीक है। सो यहां से अगर मोटी मोटी बात की जाए कि ध्यान सुनना, चाहे Physics हो चाहे Chemistry हो, एक चीज ये समझ में आती है कि भाई देखो, अगर हम ऐसे बोल देना कि Chemistry में ऐसे पढ़ते हैं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए हमने Physics और Chemistry दोनों बताई कि भाई Physics और Chemistry में कैसे लेते हैं। तो आपको क्या करना है, ध्यान रखना है कि work done, work done by the reference, work done by the reference will be positive. ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, समझो, दिमाग लगाओ। Work done by the reference will be positive, check करो। अब यार इसका क्या मतलब है, देखो अगर Physics है तो रेफरेंस गैस है, यानी गैस का वर्क डन पॉजिटिव होगा। गैस का वर्क डन होगा का, कब होगा गैस का वर्क डन? जब कंप्रेशन हो रहा है या एक्सपेंशन हो रहा है। लॉजिक सोचो भाई, गैस का वर्क डन कब होगा? जब गैस खुद को एक्सपेंड करेगी। क्लियर? और Physics में ये हो गया, Chemistry में रेफरेंस क्या होता है बेटा? एक्सटर्नल एजेंट। तो एक्सटर्नल एजेंट का वर्क डन कब होगा? जब वो कंप्रेस करेगा। क्या बात समझ में आ रही है? यानी कंप्रेशन में अगर मोटी मोटी बात करें तो Physics Chemistry, ठीक है, expansion W greater than zero, compression W less than zero.
Expansion W less than zero, compression W greater than zero. जैसा आप चाहो वैसे याद कर लो, ठीक है। बस याद क्वेश्चन करते समय इस बात का ध्यान रखना कि क्वेश्चन Physics में कर रहे हो कि Chemistry में कर रहे हो, नहीं तो सब गलत हो जाएगा। देख लो, क्लियर। तो ये साइन कन्वेंशन समझ में आया भाई कि साइन कन्वेंशन कैसे कैसे लेना है। हीट का साइन कन्वेंशन दोनों में सेम है, हीट में बहुत फर्क नहीं है। हाँ, वर्क में फर्क है तो वर्क का आपको बताया गया कैसे कैसे होना है। अब आगे और इंपॉर्टेंट चीज पढ़ेंगे हम लोग। अब देखो आगे क्या बात करनी है समझना, reversible and irreversible process. Reversible and irreversible process क्या होता है? रिवर्सिबल प्रोसेस क्या होता है? इरिवर्सिबल प्रोसेस, समझिएगा। रिवर्सिबल एंड इरिवर्सिबल प्रोसेस बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा ये। देखो जैसे एक कंटेनर है, इसमें गैस भरी हुई है, ठीक है बेटा, ये आपका पिस्टन लगा हुआ है, ठीक है। यहां पे जो पी गैस है इसी को हम पी इंटरनल भी कह सकते हैं। और यहां पे आप क्या करो बेटा, यहां बहुत सारा सैंड पार्टिकल रख दो। बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, जब सैंड पार्टिकल रखोगे तो यहां से इसका प्रेशर लग रहा होगा, उसका नाम है पी एक्सटर्नल, ठीक है। समझना बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, समझ में आएगा। अब क्या करना है आपको, ध्यान से, आपको जो है या खुद करो या कोई आपका प्यून हो ना उसको बुलाओ। करना क्या है, पॉइंट ध्यान सुनिएगा। देखो अभी at t equal to zero पर, यानी अभी at t equal to zero system रुका हुआ है, यानी पी एक्सटर्नल का वैल्यू पी इंटरनल के बराबर है। चेक करो, पी एक्सटर्नल का वैल्यू पी इंटरनल, क्योंकि सिस्टम रुका हुआ है तो भाई अंदर का प्रेशर बाहर का प्रेशर बराबर है, तभी तो सिस्टम रुका हुआ है। तो पी इंटरनल पी एक्सटर्नल का वैल्यू सेम है। अब t equal to T one, t equal to T one का मतलब समझो क्या है, क्या है कि यहां से एक सैंड पार्टिकल निकाल लिए, सैंड समझते हो ना, बालू, ठीक है, जिससे घर बनता है। एक सैंड पार्टिकल पतली सी चिमटी से एक सैंड पार्टिकल निकाल के बाहर। अब आप बताओ कि जब आपने एक सैंड पार्टिकल निकाल के बाहर फेंका तो क्या हुआ? कुछ हुआ?
सोच में पड़ गए, हुआ क्या कुछ? थैंक यू स्टूडेंट्स, इतना स्नेह और प्यार देने के लिए। आप लोगों ने मेरे को और Motion परिवार को जो प्यार दिया है, जो स्नेह दिया है, मैं उसके लिए धन्यवाद कहता हूं। हजारों बच्चे हमारे वीडियो लेक्चर देख के लाभान्वित हो रहे हैं। बेटा आप सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और लिंक को क्लिक करिए और फ्री में अपना रजिस्ट्रेशन Motion में सुनिश्चित करिए। साथ ही साथ जिन बच्चों को डाउट सॉल्विंग और स्टडी मटेरियल की भी सुविधा चाहिए वो लिंक पे जाएं और क्लिक करें और प्रीमियम कोर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बेटा अबे कुछ नहीं होगा, एक पार्टिकल निकालने से थोड़ी ना कुछ होगा भाई। यानी T equal to T one पे क्या हम ये लिख सकते हैं कि जो P एक्सटर्नल है वो P internal plus minus dP। Plus minus dP क्यों? हो सकता है सैंड पार्टिकल रख दिए हो तो बढ़ भी सकता है घट भी सकता है, इसलिए प्लस माइनस यूज कर रहे हैं। अच्छा डीपी जो है, डीपी इसको हम लोग बोलते हैं ड्राइविंग फोर्स। क्या बोलते हैं बेटा? Driving force. It is a driving force. लेकिन क्या एक सैंड पार्टिकल के निकालने से क्या कुछ डीपी होगा? एक सैंड पार्टिकल निकालने से कुछ फर्क ही नहीं पड़ा। यानी ध्यान सुनो, कोई फर्क नहीं पड़ा। अच्छा अब सुनना, यानी क्या इस केस में जो P एक्सटर्नल है वो P इंटरनल के बराबर ही है और D, जो डीपी है वो लगभग जीरो है। चेक करो। फिर आपने एक सैंड पार्टिकल निकाला, फिर वही कोई फर्क ही नहीं पड़ा, पता ही नहीं चला। क्या धीरे धीरे करके क्या आपने सारे सैंड पार्टिकल निकाल दिए तब पिस्टन ऊपर आ गया होगा? अच्छा पता नहीं चला यार एक कब ऊपर आया, लेकिन ऊपर तो आया। अच्छा ऊपर तो आया लेकिन पता नहीं चला। यानी क्या पूरे प्रोसेस में, क्या पूरे प्रोसेस में एक एक सैंड पार्टिकल निकालते रहे निकालते रहे, तो क्या पी एक्सटर्नल का वैल्यू हमेशा पी इंटरनल के बराबर रहा? क्या रहा? पी एक्सटर्नल का वैल्यू हमेशा पी इंटरनल के बराबर रहा। यानी समझो, इससे पूरे प्रोसेस से क्या स्टोरी समझ में आई, ध्यान से सुनना। पहला पॉइंट रिवर्सिबल की बात कर रहे हैं भाई, reversible process, reversible process, reversible process. देखो होता क्या है कि अगर ऐसे डिफिनीशन तो अलग है, डिफिनीशन होती है कि if the direction, if the direction और कंडीशन ऑफ द प्रोसेस, ठीक है, is reverse and system restore its original state, then it is known as reversible process. मतलब जो कर रहे थे उसको उल्टा कर दो, तो अगर बिगिनिंग में पहुँच जाओ तो रिवर्सिबल है। समझ में आ रहा है? क्लियर? सो होता क्या है कि इफ द कंडीशन, समझ if the direction और condition of the system are reversed and system restore its original position, then it is known as reversible process. अब इसका मतलब कुछ नहीं है, समझो ध्यान सुनो क्या है, है क्या, ध्यान से। सबसे पहली point, it is a infinitely slow process. क्यों? सोच के देखो। अबे भाई एक एक सैंड पार्टिकल हटाए हो, एक एक, किसके पास इतना टाइम है भाई? आप, आप सोचो, आप अगर प्यून को कह जाओ कि एक एक पार्टिकल हटाना, एक एक पार्टिकल बेटा, एक एक पार्टिकल हटाना ना, मेरे को एक्सपेरिमेंट करना है, तो थोड़ी देर आपको जो प्यून होगा ना, पता क्या करेगा, थोड़ी देर तो सैंड पार्टिकल हटाएगा, आपको सच्ची बात बता रहा हूँ, थोड़ी देर सैंड पार्टिकल हटाएगा, फिर देखेगा मालिक देख तो नहीं रहा, खट हटा दिया, लो खटा। अरे भाई एक, एक इस, इतना कि, किसके पास टाइम है? कभी आपके घर में कभी कोई बाई काम करती हो तो देखो उसको चावल बीनने को कह दो कि चावल एक एक छाटना, एक एक छाटती है ऐसे, खट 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 हो गया, लो हो गया हो गया हो गया। कोई किसी के पास इतना टाइम नहीं। तो कहने का मतलब ये, it is a very slow process, it is a very slow process, बहुत स्लो प्रोसेस है। अच्छा, अगर हम कहें कि it is a very slow process, तो अच्छा एक बात ये समझ में, वेरी स्लो प्रोसेस है यानी it takes infinite time for completion, ये लिखने की जरूरत नहीं, it takes infinite time for completion. ध्यान से, इन दिस प्रोसेस समझिएगा, in this process the driving force, driving force कौन सा driving force, DP will be zero. Check करो, क्लियर? तीसरा point, in this process system and surrounding are always in mechanical equilibrium. This means, this means P external is always equal, equal to P internal, that is P gas. Check करो, चेक करो बेटा, समझ में आया? In this process driving force will be zero. This समझ में आ रहा है? In this process system and surrounding are always in mechanical equilibrium.
मैकेनिकल इक्विलिब्रियम का मतलब होता है कि दोनों साइड प्रेशर की इक्वालिटी हो, यानी पी एक्सटर्नल और पी इंटरनल बराबर। देख लो ये हो रहा है। यानी ऐसे सोचो, ध्यान से सुनिएगा, अब इसका कहानी क्या समझ में आई। अच्छा एक बात और कि अगर it is the very slow process तो इसमें एनर्जी लॉस मिनिमम होगा। क्लियर? इसमें energy loss almost equal to zero होगा, यानी in reversible process the loss of energy is approximately equal to zero. अच्छा आप ध्यान से सुनो, इसका रिजल्ट क्या बना? इसका रिजल्ट ये बना कि जो हमने वर्क डन का फॉर्मूला पढ़ा था, समझना एक बात और, पॉइंट और एक लिखना था, it is a ideal process, reversible process a ideal process, real process नहीं है। क्यों? किसके पास इतना टाइम भाई, एक एक पार्टिकल कौन हटाएगा भाई? इसका मतलब ये आइडियल प्रोसेस कतई नहीं है। ध्यान सुनो, अब होता क्या है, जो डब्ल्यू रिवर्सिबल, अब अब हम Physics की बात नहीं करेंगे, अब केवल Chemistry की बात होगी। डब्ल्यू रिवर्सिबल का फॉर्मूला हम क्या लिखते थे, आपको बताए थे ना Chemistry में हमेशा कैसे लिखिएगा आप, P external dV. Clear? Reversible process में क्या ये जो पी एक्सटर्नल है यही पी इंटरनल हो जाता था, यानी डब्ल्यू रिवर्सिबल क्या, ये चेक करो जल्दी से, डब्ल्यू रिवर्सिबल जो होगा वो होगा minus P gas dV, minus sign तो आया है साइन कन्वेंशन के लिए, यानी फॉर्मूला तो इंटीग्रल पीडीवी है। यानी क्या हम ये कहेंगे कि Physics में रिवर्सिबल प्रोसेस ही पढ़ते हैं? देख लो क्यों, वही तो फॉर्मूला है। Physics में फॉर्मूला क्या था, इंटीग्रल ऑफ पीडीवी। ये माइनस साइन छोड़ दो, माइनस तो साइन कन्वेंशन के लिए है, वर्क डन तो पीडीवी है ना, पी गैस डीवी है, इसका मतलब ये Physics वाले रिवर्सिबल प्रोसेस ही पढ़ते हैं, ध्यान रखना। देख लो सामने, क्या भाई समझ में आ रहा है? Physics में केवल रिवर्सिबल प्रोसेस ही हो सकता है, syllabus में यही हो, ठीक है। डब्ल्यू रिवर्सिबल ही आ गया, ध्यान रखना। डब्ल्यू रिवर्सिबल में पी एक्सटर्नल पी इंटरनल के बराबर हो जाता है और पी इंटरनल तो पी गैस है। अब समझिए, अब आता है, अब आता है बेटा इरिवर्सिबल प्रोसेस। अब ध्यान सुनो, अभी वो यार ये इरिवर्सिबल प्रोसेस क्या है, Chemistry में सबसे ज्यादा इसी क्वेश्चन आता है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, फर्स्ट पार्ट क्या है, It is a real process. सबसे इंपॉर्टेंट चीज, it is a real process, hypothetical नहीं है। आइडियल जो आपने पढ़ा था ना भी, रिवर्सिबल, रिवर्सिबल प्रोसेस है, हाइपोथेटिकल प्रोसेस मतलब होता होगा, ठीक है, it is a real process. दूसरा, it is a, it is a fast process, it is a fast process. Fast process कैसे? वो जो सैंड पार्टिकल रखे थे ना, खट, आधा फेंक दी, समझ में आया? देख लो। तीसरा, in this process, in this process the driving force is not zero. ये देखो, clear? In this process the driving force is not zero. अगला, इन दिस प्रोसेस, समझिएगा, in this process the system and surrounding are in mechanical equilibrium only at t is equal to 0, यानी इनिशियल स्टेट पे। क्लियर? यानी at t is equal to 0 क्या P एक्सटर्नल का वैल्यू P इंटरनल के बराबर, this is equal to P gas. अच्छा, ऐसा क्यों है? क्योंकि सिस्टम तो बेटा t इक्वल टू 0 पर रुका हुआ है ना, रुका हुआ है तो P एक्सटर्नल P इंटरनल बराबर होंगे। लेकिन जैसे ही t इक्वल टू टी वन आया, t इक्वल टू टी वन कैसे आया होगा? खट, सैंड पार्टिकल आधा फेंक दिए, तो जो बा-, बचा हुआ सैंड पार्टिकल है वो तो P एक्सटर्नल लगा रहा है और अंदर से P इंटरनल लग रहा है। क्या वो बराबर है? नहीं, क्योंकि पहले तो बराबर थे जब पूरा सैंड पार्टिकल था, अब सैंड पार्टिकल कम हो गया है, इसका मतलब P एक्सटर्नल का वैल्यू कम हो गया है, तो का अंदर का प्रेशर ज्यादा है तो एक्सपेंशन। बाहर से सैंड पार्टिकल रख दोगे तो इसका मतलब P एक्सटर्नल बड़ा हो गया, कंप्रेशन। यानी T इक्वल टू टी वन पे जो P एक्सटर्नल है वो है P internal plus minus delta P, और यहां बेटा जो डेल्टा P है वो है, अ, driving force, and delta P का वैल्यू जीरो नहीं है, यानी P एक्सटर्नल का वैल्यू पी इंटरनल यानी कि पी गैस, पी इंटरनल तो पी गैस ही रहेगा, बट वो पी एक्सटर्नल के बराबर कतई नहीं होगा। यानी अगर हम ये समझें कि तो फिर W इरिवर्सिबल क्या होगा, W इरिवर्सिबल होगा minus P external dV integral. Check करो, जो W इरिवर्सिबल होगा वो होगा माइनस, ध्यान से, माइनस पी एक्सटर्नल डीवी, और पी एक्सटर्नल को आप पी गैस गलती से भी मत लिख देना, क्योंकि अब पी एक्सटर्नल पी गैस के बराबर नहीं है, it is a reversible process. अब ये हुआ कि इससे क्या होगा, ध्यान सुनना। अब एक बात और, होता क्या है जब बेटा एग्जाम में क्वेश्चन आता है ना, तो क्वेश्चन में क्या करता है कि कभी नहीं लिखता है कि प्रोसेस रिवर्सिबल है कि इरिवर्सिबल है, लिखता ही नहीं है। अच्छा, जब आप सोचो कि जब क्वेश्चन में लिखा ही नहीं है कि यार ये रिवर्सिबल प्रोसेस है कि इरिवर्सिबल है, तो हमें कैसे पता चलेगा? वो पता चलेगा, उसका तरीका है, लोगों को नहीं पता चलता तो गलत हो जाता है। अब वो क्या है तरीका समझो, क्या होता है, ध्यान सुनना, एक लाइन में समझ में आएगा। होता क्या है कि जैसे मान लीजिए ये पिस्टन है ना, यहां बहुत सारा सैंड पार्टिकल रखा था, यहां से पी इंटरनल और यहां से बेटा P external. Okay, so suppose at t equal to zero पे P external equal to P internal equal to 10 ATM, एक वैल्यू ले लिए, ऐसा कोई जरूरी नहीं कि 10 एटीएम हो, हमने एक वैल्यू सेट कर ली कि पी एक्सटर्नल और पी इंटरनल का वैल्यू 10 एटीएम है, टी इक्वल टू 0। अब हमने क्या किया, ध्यान से, ये पिस्टन है, यहां थोड़ा सैंड पार्टिकल बचा, यानी थोड़ा हमने क्या किया, इतना पार्ट बाहर फेंक दिया। सो यहां से पी इंटरनल, यहां पे पी एक्सटर्नल, ध्यान सुनिएगा भाई, at t equal to T1 पे सपोज पी एक्सटर्नल का वैल्यू 5 एटीएम है, लेकिन बेटा P internal equal to P gas वो अभी भी 10 एटीएम ही है। बोलो, चेक कर लो भाई, समझ में आना चाहिए, क्योंकि गैस का अंदर तो कुछ हुआ ही नहीं, हमने बाहर से सैंड पार्टिकल क्या किया, हटाया है। क्लियर? सो अगर पी एक्सटर्नल 5 एटीएम है, पी इंटरनल 10 एटीएम है, तो बताओ अंदर का प्रेशर क्या बेटा ज्यादा, बाहर का प्रेशर है कम। तो अगर अंदर का प्रेशर ज्यादा है बाहर का कम है, तो क्या सिस्टम में क्या हो, जल्दी बोलो जल्दी, क्या होगा, क्या होगा? एक्सपेंशन। क्या होगा? एक्सपेंशन। तो क्या सिस्टम एक्सपेंड करेगा? अच्छा कब तक एक्सपेंड करेगा, सोचो जल्दी बताओ, फटाफट लिख के बताओ कब तक एक्सपेंड करेगा। सबके कमेंट पढ़ेंगे, पढ़ूंगा इस बार मैं, देखता हूं क्या लिखते हो। बताओ कब तक एक्सपेंड करेगा सिस्टम? जब तक अंदर का प्रेशर, जब तक अंदर का प्रेशर 2 एटीएम ना हो जाए। कितना? अबे 2 कहां से आ, समझो दो, दो तो है ही नहीं भाई। अगर कब तक पिस्टन कब तक ऊपर उठेगा? जब तक सिस्टम वापस मैकेनिकल इक्विलिब्रियम में ना आ जाए, यानी T इक्वल टू जीरो पे P external P internal है, और T इक्वल टू जब लास्ट आएगा तब भी P external P internal के बराबर होगा। यानी ऐसे सोचो कि अगर हम कहें कि ये P इंटरनल P एक्सटर्नल दोबारा कब बराबर होगा, क्योंकि बाहर का प्रेशर तो 5 ही रहेगा, उसको तो चेंज होना नहीं। यानी ध्यान से सुनो कि जब P इंटरनल का वैल्यू भी 5 एटीएम हो जाएगा तो सिस्टम पिस्टन जो है बेटा रुक जाएगा, बाहर से 5 था अंदर से 5। समझ आया? अभी वो यार ये सब समझा क्यों रहे हैं, इसकी जरूरत क्या है? जरूरत है। आपने ये देखा कि पूरे प्रोसेस में प्रेशर कौन सा चेंज हुआ, जो पूरा एक्सपेंशन हुआ ना बेटा, पूरे प्रोसेस में प्रेशर कौन सा चेंज हुआ, सोच के देखो जल्दी से। इंटरनल प्रेशर चेंज हुआ या एक्सटर्नल प्रेशर? जल्दी बताओ, इंटरनल प्रेशर चेंज हुआ कि एक्सटर्नल प्रेशर? क्या चेंज हुआ? इंटरनल। एक्सटर्नल कितना था? 5, वो अभी भी 5 है। अच्छा सोचो, अगर आप बाहर से सैंड पार्टिकल उठा के तो उसके पिस्टन के ऊपर रख देते, तो मान लो कि आपने 10 था बराबर 5 रख दिए, क्या बाहर का प्रेशर 15 हो गया, अंदर का प्रेशर 10 है? बताओ क्या स्टार्ट हो गया? कंप्रेशन। क्या स्टार्ट हो गया? कंप्रेशन। कब तक? जब कंप्रेस हो रहा, कंप्रेस हो रहा मतलब अंदर का प्रेशर बढ़ रहा है, गैस का प्रेशर बढ़ रहा है। कब तक बढ़ेगा? जब तक अंदर का प्रेशर भी 15 ना हो जाए। अच्छा बाहर का प्रेशर कितना था? 15। पहले बताओ 15 हुआ तो चेंज हुआ क्या? क्या पूरे प्रोसेस में बाहर का प्रेशर 15 ही रहा लेकिन अंदर का बढ़ रहा है, बाहर का 15 ही है? इसका मतलब समझो, सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट इसमें क्या आया, ये आया ध्यान से कि in case of irreversible process, पी एक्सटर्नल का वैल्यू। सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जिसको देख के आप कह पाओगे कि ये प्रोसेस इरिवर्सिबल है। पी एक्सटर्नल का वैल्यू हमेशा कांस्टेंट होगा, कोई भी प्रोसेस, आइसोथर्मल आइसोकोरिक की बात करेंगे, कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता। यानी सिंपल कॉन्सेप्ट क्या है, आप कैसे लैंग्वेज पढ़ के कैसे पता कर पाओगे कि प्रोसेस इरिवर्सिबल है कि रिवर्सिबल है? अगर क्वेश्चन में दिमाग में बैठा लेना, लिख लो चार बार, अगर क्वेश्चन में लिखा है कि process is carried out at constant external pressure, लिखो कांस्टेंट एक्सटर्नल प्रेशर इरिवर्सिबल। ध्यान से, अगर कहीं भी लिखा है कांस्टेंट एक्सटर्नल प्रेशर, समझ लो इरिवर्सिबल। सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन है कि अगर पी एक्सटर्नल का वैल्यू कांस्टेंट है तो प्रोसेस इरिवर्सिबल होगा। चेक कर लो, यानी W इरिवर्सिबल, क्या पी एक्सटर्नल कांस्टेंट है तो बेटा ये बाहर आ जाएगा, यहां इंटीग्रल डीवी हो जाएगा V1 से V2 minus P external V2 minus V1। हमेशा यही होगा, कोई भी प्रोसेस हो। देख लो क्या कहानी क्लियर हुई? दिमाग में बैठा लेना कि अगर प्रोसेस इरिवर्सिबल होना है तो पी एक्सटर्नल का वैल्यू कांस्टेंट होगा हमेशा। क्या भाई बात समझ में आई, कहानी क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या भाई बात समझ में आई, क्लियर है पक्का? आगे बढ़ते हैं। देखिए total energy and internal energy. देखो बेटा, क्योंकि ये चैप्टर है बहुत बड़ा, ठीक है, हम लोग इसको जो है करीब मान लो बारह तेरह लेक्चर पढ़ाते हैं यहाँ कोटा में ना, सो उतना तो मैं नहीं पढ़ा पाऊंगा, लेकिन कोशिश मेरी ये रहेगी कि जितना एग्जाम में आता है, जिस जिस पार्ट से क्वेश्चन आता है वो मैं आप सब बता के जाऊं, जिससे आपका पूरा फायदा हो, ठीक है। सो जो है total energy and internal energy होता क्या है? ET, it is a total energy. Clear? Total energy क्या होगी समझना, ये होती है यू, ये क्या है? Internal energy.
ये है आपका काइनेटिक एनर्जी, ये है आपकी पोटेंशियल एनर्जी। क्लियर? ईटी का value U plus kinetic internal energy plus kinetic energy plus potential energy. Clear? अब ये है क्या चक्कर? यहां जो पोटेंशियल एनर्जी होती है समझो, और ये काइनेटिक एनर्जी होती है, ये क्या होता है? ये जो बेटा काइनेटिक एनर्जी होती है, ये होती है energy due to motion of the system. क्या होती है? Energy due to motion of the system. But in case of, हम लोग जो थर्मोडायनामिक्स पढ़ते हैं ना, उसे बोलते हैं chemical thermodynamics. But in case of chemical thermodynamics, in case of chemical thermodynamics system is in rest. System is in rest, therefore, therefore kinetic energy is equal to zero. Clear? Potential energy की बात करो, ये potential energy, potential energy is due to presence of external electric and magnetic field. समझिएगा बेटा, but in case of chemical thermodynamics both are absent, therefore potential energy is equal to zero. Check करो, जो काइनेटिक एनर्जी होती है वो due to motion of the system, motion system rest में। पोटेंशियल एनर्जी होती है due to presence of external electric and magnetic field, भैया वो भी एब्सेंट। इसका मतलब है दोनों जीरो। इसका मतलब रिजल्ट क्या आया कि ईटी का वैल्यू यू के बराबर है, यानी जो टोटल एनर्जी है वो इंटरनल एनर्जी के बराबर है। टोटल एनर्जी किसके बराबर बेटा? Internal energy. अभी वो यार ये इंटरनल एनर्जी क्या होती है समझते हैं, उसको भी समझेंगे। तो अगर हम ये समझें कि ये इंटरनल एनर्जी क्या हुई, Internal energy. So internal energy अगर समझें तो इंटरनल एनर्जी क्या हुई? अबे टोटल एनर्जी के बराबर हुई। ये थोड़ी ना है, तो पहले ही हो चुका ना बेटा। इंटरनल एनर्जी का मतलब होता है, हिंदी होती है इसकी आंतरिक ऊर्जा। क्या होती है? आंतरिक ऊर्जा। तो अंदर की एनर्जी नहीं, तो नाम ही यार इंटरनल एनर्जी का मतलब क्या समझते हो, सोच के देखो। इंटरनल मतलब अंदर की एनर्जी। तो होता क्या है बेसिकली एनर्जी, क्योंकि अंदर की एनर्जी आदमी की एनर्जी है, बात नहीं हो रही है भैया, गैस की एनर्जी की बात हो रही है। तो किसी गैस की एनर्जी, इंटरनल एनर्जी का मतलब क्या है कि ध्यान सुनिएगा, sum of all kinds of energy of the substance is known as internal energy. यानी कि उस सब्सटेंस की जिसकी हम बात कर रहे हैं उसकी जितनी एनर्जी है सबको क्या कर दो, ऐड कर दो उसको इंटरनल एनर्जी। यानी the sum of all kinds of energy of the substance is known as internal energy. Check करो बेटा, clear? The sum of all kinds of energy of the substance is known as internal energy. Clear? अब ये एग्जैक्टली में क्या होती है इसकी बात अभी हम लोग करते हैं। हर चीज की तो मशीन आ गई, रोटी बनाने की मशीन आ गई, ये बनाने की मशीन आ गई, बोर्ड पोंछने की मशीन नहीं आती। पता करना बेटा कहीं आती हो, अपने आप बोर्ड पोंछ जाए, झंझट ही खत्म। चलो कोई बात नहीं। हाँ भाई, तो क्या कर रहे थे, तो अपन ने समझा कि इंटरनल एनर्जी जो है ये समझो, this is equal to kinetic energy plus nuclear energy plus gravitational energy plus कुछ और होंगी तो उन्हें भी जोड़ देंगे। अब ध्यान सुनो भाई, इंटरनल एनर्जी है, इंटरनल एनर्जी क्या है? काइनेटिक एनर्जी, न्यूक्लियर एनर्जी, जो उनका आपस में गैस मॉलिक्यूल अट्रैक्ट कर रहे हैं, ग्रेविटेशनल एनर्जी, इस तरह की एनर्जी, यही तो इंटरनल एनर्जी हुई। अब ध्यान से, ये जो काइनेटिक एनर्जी है ये क्या है? काइनेटिक एनर्जी, एकदम से आवाज आई जीरो। अरे ना बाबू ना, काइनेटिक एनर्जी तो पूरे सिस्टम की जीरो है, उसके अंदर जो मॉलिक्यूल है उनकी थोड़ी ना जीरो है। पूरा सिस्टम रेस्ट में था, बस अंदर गैस है तो गैस थोड़ी ना रेस्ट में है। तो देखो न्यूक्लियर एनर्जी लगभग जीरो, ये जीरो, यानी जो यू है ये लगभग काइनेटिक एनर्जी के बराबर है। यानी जो इंटरनल एनर्जी है वो बेसिकली काइनेटिक एनर्जी के बराबर है। अब ध्यान सुनो, जो काइनेटिक एनर्जी है ये क्या है? ये जो काइनेटिक एनर्जी है ये समझना, ये तीन तरह की होगी, T K E, R K E plus V K E. मतलब समझ में आया? Translational kinetic energy plus rotational kinetic energy plus vibrational kinetic energy. Clear? ये जो काइनेटिक एनर्जी है तीन तरह से है, translational kinetic energy, rotational kinetic energy और वाइब्रेशनल काइनेटिक एनर्जी। क्या समझ में आया? इन सब का सम काइनेटिक एनर्जी है और वो इंटरनल एनर्जी के बराबर है। क्या कहानी क्लियर है? इतनी बात समझ में आ गई ना? अब देखो आगे बात करते हैं। अब इतनी यहां पे रोकते हैं और अगली हेडिंग डालते हैं और फिर इसको रिलेट करेंगे उसको पढ़ने के बाद। अब हम लोग पढ़ने वाले हैं डिग्री ऑफ फ्रीडम, बहुत important. Degree of freedom, degree of freedom क्या है समझो। एक गैस है आपके पास, उसकी टोटल एनर्जी है। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या है? It is the number of ways, number of ways, it is a number of ways in which the total energy of the gas can be distributed. यानी टोटल एनर्जी को कहां कहां वो डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है, उन सबका सम कर दो, उसे हम डिग्री ऑफ फ्रीडम कहते हैं। क्या भाई कहानी क्लियर हुई? कोई डाउट हो तो बोल दीजिए। क्या डिग्री ऑफ फ्रीडम समझ में आया? क्लियर? अब ये हुआ कि हाँ यार समझ में तो आया। अब ये डिग्री ऑफ फ्रीडम फिर देखो, क्योंकि गैस की काइनेटिक एनर्जी क्या है? Translational kinetic energy, rotational kinetic energy और वाइब्रेशनल काइनेटिक एनर्जी। यानी कुछ एनर्जी ट्रांसलेशन में जा रही है, कुछ रोटेशन में जा रही है, कुछ वाइब्रेशन में जा रही है। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम भी तीन तरह की हो जाएंगी, translational degree of freedom, rotational degree of freedom and vibrational degree of freedom. क्या कहानी क्लियर है? तो ध्यान सुनो, इसमें क्या होता है, Total degree of freedom equal to बेटा होता है थ्री एन, ध्यान रखना, टोटल सब मिला के टोटल डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना होता है, थ्री एन। अच्छा एन क्या है, ये है आपकी एटॉमिसिटी। क्या है, एटॉमिसिटी। एटॉमिसिटी का मतलब होता है एक मॉलिक्यूल में कितने एटम है, जैसे O3 की एटॉमिसिटी थ्री है, O2 की टू है, CO2 की थ्री है, NH3 की चार है। समझ में आ रहा है atomicity. Total degree of freedom three N है। अच्छा जो थ्री एन है, ध्यान समझिएगा, थ्री एन ये ट्रांसलेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम, देखो ये एफ टी लिख दें, एफ टी लो, एफ टी, ये आएगा एफ आर और ये आएगा एफ वाइब्रेशन। क्लियर, तीनों का सम है, यानी कि थ्री एन का मतलब इन तीनों का सम है। Clear. Translational degree of freedom जो होगा, ट्रांसलेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम, क्योंकि ट्रांसलेशन मतलब मूवमेंट, एक्सेस के हिसाब से बेटा बात करते हैं तो अपन X axis, Y axis, Z axis, तो जो एफ टी होगा वो हमेशा थ्री होगा और ये है ऑलवेज थ्री होगा हमेशा, चाहे मोनोएटॉमिक हो, चाहे डाइएटॉमिक हो, चाहे ट्राइएटॉमिक, कुछ भी, ये हमेशा क्या होगा, थ्री, फिक्स्ड। क्लियर, ये समझ में आया। अब एक एक करके बात करते हैं। फॉर मोनोएटॉमिक गैस, अगर मोनोएटॉमिक गैस है तो इसमें जो टोटल डिग्री ऑफ फ्रीडम होगा, डिग्री ऑफ फ्रीडम वो होगा थ्री एन, इसका मतलब थ्री इंटू वन थ्री। अच्छा इसमें आपको बताया गया एफ टी हमेशा थ्री है, तो एफ आर कितना हो गया जीरो, एफ वाइब्रेशन कितना हो गया बेटा जीरो। ये देखिए क्लियर है, चेक करो ध्यान से, गड़बड़ मत करना। अब आया अपन आगे बात करें कि अगर मान लीजिए फॉर डाइएटॉमिक गैस की बात करते हैं, फॉर डाइएटॉमिक गैस, ध्यान रखना बेटा डिग्री ऑफ फ्रीडम बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं निकालना आएगा तो थर्मोडायनेमिक्स का क्वेश्चन नहीं आएगा, ध्यान रखना। डाइएटॉमिक गैस, तो टोटल डिग्री ऑफ फ्रीडम जो आया वो तो थ्री एन आएगा, इसका मतलब three into two equal to six. Total degree of freedom कितना आएगा सिक्स। तो यहां बेटा एफ टी जो होगा वो तो थ्री हो गया, एफ आर टू होगा और एफ वाइब्रेशन जो है वन होगा।
टोटल सिक्स लाना था, एफ आर टू है। अच्छा, अब ये हुआ कि लोगों को समझ तो आ जाता है, रट तो लेते हैं कि एफ आर टू है, बट ये कभी फील नहीं आया कि यार एफ आर टू ही क्यों लेते हैं। देखो ध्यान सुनना, क्यों लेते हैं अभी बताते हैं। तो इसमें क्या लॉजिक है कि एफ आर का वैल्यू टू लेते हैं। देखो अगर ये सोचो कि कोई भी डाईएटॉमिक मॉलिक्यूल है, बेसिकली डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या है? डिग्री ऑफ फ्रीडम है जहां एनर्जी डिस्ट्रीब्यूट हो रही है। तो बेटा होता क्या है कि जो रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी है आपकी, ये होती है half I omega square. Rotational kinetic energy क्या होता है? Half I omega square, where I is the moment of inertia, I is the moment of inertia. अब होता क्या है, ध्यान सुना, कि अगर कोई डायटोमिक गैस है तो डायटोमिक लाइक O2, क्या कोई भी डायटोमिक गैस, कोई भी डायटोमिक गैस लीनियर होगा? चेक करो, कोई भी ले लो आप, वो हमेशा क्या होगा? लीनियर। अगर वो गैस लीनियर है तो क्या किसी एक्सेस में लीनियर होगा? या तो एक्स एक्सेस में लीनियर होगा, या वाई एक्सेस में लीनियर होगा, या जेड एक्सेस में लीनियर होगा। मतलब समझो। अच्छा, moment of inertia I, I equal to पड़ेगा सिग्मा एम आर स्क्वायर। तो आर जो होता है उस एक्सेस से परपेंडिकुलर डिस्टेंस होती है, लेकिन अगर वो लीनियर ही है, उसी एक्सेस में है, तो उस एक्सेस से डिस्टेंस तो जीरो है। भाई उस एक्सेस से डिस्टेंस कैसे निकालोगे जब उसी एक्सेस में है? इसका मतलब उसके लिए, उस पर्टिकुलर एक्सेस के लिए उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया जीरो हो जाता है। तो जब उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया जीरो हो गया तो क्या ये काइनेटिक एनर्जी जीरो हो गई? अच्छा, अगर काइनेटिक एनर्जी जीरो हो गई भाई तो उस एक्सेस में एनर्जी डिस्ट्रीब्यूट ही नहीं हो रही। अगर एक्सेस में डिस्ट्रीब्यूट ही नहीं हो रही तो डिग्री ऑफ फ्रीडम ही नहीं हो सकता, क्योंकि डिग्री ऑफ फ्रीडम था ही number of ways where the total energy of the gas can be distributed. तो जब डिस्ट्रीब्यूट ही नहीं हुई तो उसका डिग्री ऑफ फ्रीडम जीरो, इसलिए तो हो जाता है। भाई एक एक्सेस से डिस्टेंस जीरो है ना, दो एक्सेस तो है, तो इसका मतलब दो हो गया। अच्छा अभी वन कहां से आया? टोटल छह था, पांच निकल चुका है, बचा हुआ वन कर दो। क्लियर है? चेक करो। अब आता है for triatomic gas, for triatomic gas, समझो triatomic gas total degree of freedom जो होगा इसका, टोटल डिग्री ऑफ फ्रीडम होगा three N, three into three nine. Total degree of freedom कितना होगा? नाइन। एफ टी, एफ टी क्या होगा? थ्री। एफ टी क्या होगा? थ्री। अब आया एफ आर, तो देखो इसमें दो केस है, क्योंकि ट्राई एटॉमिक गैस जो होता है बेटा वो लीनियर भी हो सकता है और नॉन लीनियर भी हो सकता है। तो समझो, फॉर, फॉर लीनियर triatomic gas, linear triatomic gas के लिए जो एफ आर होगा वो टू हो जाएगा। क्यों? फिर वही बात कि अगर लीनियर है तो एक एक्सेस में लीनियर होगा, उसका क्या हो जाएगा? Zero, moment of inertia, kinetic energy zero. इसका मतलब समझ में आ रहा है कि उसका degree of freedom zero. And for non linear, for non linear triatomic gas F R का वैल्यू हो जाएगा थ्री। समझ में आ गया? तो आपको समझो, अगर ट्राईएटॉमिक गैस है, लीनियर नॉन लीनियर, लीनियर है एफ टी का वैल्यू थ्री, एफ आर का वैल्यू टू, एफ वाइब्रेशन का value nine minus five four. Non linear F T three, F R three, F vibration भी थ्री। क्या समझ में आया? देख लो, ये है कहानी ट्राईएटॉमिक की। ठीक है बेटा। For polyatomic gas non linear, तो एफ टी का वैल्यू थ्री रखना, एफ आर का value three, F vibration three N minus six रख देना। ठीक है भाई, ठीक। ये हो गया डिग्री ऑफ फ्रीडम का कैलकुलेशन। अब देखो डिग्री ऑफ फ्रीडम समझ में आ गया। अब क्या होगा कि देखो फ्रॉम केटीजी, केटीजी पढ़े होगे बेटा, पीवी का value one by three M V R M S square, याद है? तो आप इसको लिख सकते हैं three P V by two equal to half M V R M S square. Clear? यहां से ये हो गया kinetic energy, this is equal to translational kinetic energy. अगर एक मोल की बात करें, ये देखिए, यानी ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी कितना आ रहा है, three by two R T. अच्छा, ट्रांसलेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना होता है? हमेशा थ्री, हमेशा थ्री। इसका मतलब कि तीन डिग्री ऑफ फ्रीडम के लिए three by two R T, तो एक डिग्री ऑफ फ्रीडम के लिए वन बाई टू आर टी। यानी ध्यान सुनना क्या लिख रहे हैं, translational kinetic energy Per mole per degree of freedom equal to half R T. Check करो, समझ में आया कि नहीं? क्योंकि बेटा क्या है कि translational kinetic energy three by two R T. अच्छा, ट्रांसलेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम हमेशा थ्री, चाहे मोनो डाई ट्राई एटॉमिक कुछ भी हो, तो तीनों का मिला के three by two R T है ना, तो पर degree of freedom translational kinetic energy तो हाफ आर टी आएगा। अगर इसी को हम ऐसे लिख दें translational kinetic energy per molecule. प्यारे बच्चों, बहुत सारे बच्चों के कमेंट आ रहे हैं ना कि आप इस टॉपिक पे वीडियो बनाइए, तो मैं बच्चों आपको बताना चाहता हूं कि ऐसा हो सकता है कि वो वीडियो ऑलरेडी चैनल में पड़ा हो। उसके लिए आपको करना क्या है कि Motion के चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को हिट करना है, जिससे आपके कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो। हम कोशिश करेंगे कि आपकी जो डिमांड है Motion परिवार पूरी करे। Per degree of freedom equal to पता क्या लिखोगे, half R T by N A and this is equal to half K T. ध्यान रखना, एक मॉलिक्यूल की पर डिग्री काइनेटिक एनर्जी होती है हाफ के टी, तभी तो थ्री बाई टू के टी हो जाएगी टोटल। क्लियर? ध्यान से तो समराइज करते हैं क्योंकि ये तो बहुत ज्यादा लंबा खिंच जाएगा। तो करना क्या है ध्यान से, जो भाई जो टोटल एनर्जी है, अच्छा एक बात और, वाइब्रेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम अपने syllabus में नहीं है, ध्यान रखना। तो अपने को फोकस कहां करना है, केवल ट्रांसलेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम और रोटेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम, बस खत्म। ठीक है। सो ध्यान रखना कि जो इंटरनल एनर्जी आएगा वो आ जाएगा F by two N R T, ये ध्यान रखना बस। अच्छा बोले ये कैसे आ गया? अरे यार हाफ, देखो हाफ आर टी है एक मोल का, एक मोल का हाफ आर टी है तो एन मोल का हाफ एन आर टी, एक डिग्री ऑफ फ्रीडम का। और अगर एफ डिग्री ऑफ फ्रीडम हो तो क्या हो जाएगा, F by two N R T, वही हमने लिख दिया, बहुत कुछ बड़ी चीज नहीं है। समझ में आ गया? तो F by two N R T U ध्यान रखना, ठीक है। और ये हाफ के टी याद रखना, कभी कभी डायरेक्ट ही पूछ लेता है। क्लियर? अब देखो यहां से ये बात समझ में आई, ध्यान से देखना, डेल्टा यू का वैल्यू आप लिखोगे कितना, F by two N R delta T, क्योंकि और तो कोई चेंज हो ही नहीं सकता, ध्यान सुनना। अच्छा डेल्टा यू जो है थोड़ा सा आपको बेटा वो पता होना चाहिए ना, molar heat capacity, CV, CP, specific heat क्या होती है ये पता होना चाहिए, क्योंकि बेटा देखो सब तो पढ़ाना पॉसिबल नहीं है ना बेटा, इतना तो आप पढ़ लीजिएगा। स्पेसिफिक हीट क्या होता है, एक ग्राम के लिए होता है। मोलर हीट कैपेसिटी एक मोल के लिए होता है, वो कांस्टेंट प्रेशर पे कांस्टेंट वॉल्यूम पे, सीपी कांस्टेंट प्रेशर पे होता है, सीवी कांस्टेंट वॉल्यूम। एक बार पढ़ लीजिएगा, किसी भी बुक में मिल जाएगा। अच्छा डेल्टा यू को आप लिख सकते हैं एनसीवी डेल्टा टी, अभी बताएंगे क्यों लिख सकते हैं, बस अभी समझ लो कि ऐसे होता है आइडियल गैस के लिए।
तो यहां से F by two N R delta T, तो यहां से आप देखोगे बेटा सीवी का value F by two R, ये है for ideal gas, for ideal gas CV का value F by two R, ठीक है। और आपने ये फॉर्मूला एक पढ़ा होगा CP minus CV equal to R, Mayer's formula बोलते हैं बेटा इसको। तो यहां से सीपी का वैल्यू आ जाएगा one plus F by two R. Check कर लो, चेक करो जल्दी से। सीवी आ गया, सीपी आ गया, और यहां एफ ध्यान रखना, बेसिकली एफ क्या है यहां पे, F T plus F R, ध्यान रखना। एफ जो हम यूज कर रहे हैं वो ट्रांसलेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम और रोटेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम का सम है, ठीक है बेटा, जहां भी एफ यूज हो रहा है तो F equal to F T plus F R. यहां पे अब कुछ लोग कंफ्यूज हो जाएंगे कि अपन ने तो ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी निकाला था हाफ के टी, यही फॉर्मूला एग्जैक्टली रोटेशन में भी आता है, इसलिए दोनों के लिए कर देते हैं। तो यहां से सीपी आ गया। अच्छा एक फॉर्मूला और है, CP by C V equal to gamma, Poisson's ratio, clear. और ये होता है one plus two by F, इसी से आया है। ये फॉर्मूले हैं छोटे छोटे जो आपको याद रखना है, याद रखोगे तो आराम हो जाएगा, देख लो, क्लियर। तो सीपी सीवी आ गया भाई, ठीक है, क्लियर क्लियर। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, laws of thermodynamics. Laws of thermodynamics, सबसे पहले जो अपनी जरूरत है जीरोथ लॉ नहीं पढ़ना। जीरोथ लॉ समझ में आता है क्या है, पढ़ना है। इस लॉ को देख के लगता है कि लॉ बनाने वाला कौन है, ऐसा लगता है कोई घूसखोर आदमी। देखो कैसे क्या होता है, ये बेस्ड होता है इक्वालिटी ऑफ टेम्परेचर पे, थर्मल इक्विलिब्रियम पे बेस्ड होता है। थर्मल इक्विलिब्रियम का मतलब होता है कि इक्वालिटी ऑफ टेम्परेचर, यानी it is based on the thermal equilibrium. Thermal equilibrium का मतलब होता है इक्वालिटी ऑफ टेम्परेचर। ओके, तो ये क्या कहता है समझो, ये बोलता है कि इफ ए एंड बी, समझो A and B and B and C are in thermal equilibrium, then A and C must be in thermal equilibrium. ये है। अब इसका क्या मतलब है, इसका मतलब समझो। इसका मतलब ये है कि जैसे ए और बी का टेम्परेचर सेम है, मान लो 10 डिग्री है, तो बी और सी का भी सेम है, यानी बी का तो 10 था ही, तो सी का भी 10 है, तो करा ए और सी का भी सेम ही होगा, तो होगा ही यार, उसमें छठी क्लास का बच्चा बता देगा कि होगा। ये है जीरोथ लॉ। क्या समझ में आ गया? देख लीजिए, कोई नहीं पूछता इसको। दूसरा, first law of thermodynamics. First law of thermodynamics, देखिए बात समझिएगा। पहली बात, laws of thermodynamics are valid only for close system and isolated system. Open system के लिए कोई भी लॉ वैलिड नहीं है, ध्यान रखना, ठीक है। तो फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics क्या होता है? It is based on the energy conservation. ये क्या है बेटा? It is based on the energy conservation. It is based on the energy conservation. अब ये हुआ कि यार ये एनर्जी कंजर्वेशन का क्या यहाँ, यहाँ क्या मतलब है एनर्जी कंजर्वेशन से, तो समझिए क्या है कि मान लीजिए कि इनिशियल, ई इनिशियल, ई इनिशियल मतलब total energy, initial total energy, clear, ये आपका जो है, ठीक है, या ई टी लिख दें, E T equal to E I, clear, equal to E one. सोचो अब ये क्या मतलब हुआ यार, इसका मतलब समझो, it is a total energy, ये इनिशियल एनर्जी, टोटल एनर्जी मतलब इनिशियल एनर्जी, और वो क्या होगा, इंटरनल एनर्जी, क्योंकि टोटल एनर्जी किसके बराबर है, इंटरनल एनर्जी के। तो इनिशियल एनर्जी जो है वो बेसिकली इंटरनल एनर्जी है ई वन। अब समझिएगा क्या हुआ, क्या हुआ कि इस E1 से ही कुछ वर्क हुआ और कुछ हीट का आदान प्रदान हुआ, मतलब लिया दिया कुछ भी गया। तो जो E फाइनल आया, E फाइनल ये आया E1, इसी में Q और W, ये भी साइन है तो घट भी सकती है और बढ़ भी सकती है। अच्छा सोचो, क्या जो फाइनल एनर्जी है वो फिर इंटरनल एनर्जी, क्यों? अबे टोटल एनर्जी तो इंटरनल एनर्जी होती है। इसका मतलब E फाइनल का वैल्यू बेटा E2 हो गया। E फाइनल का वैल्यू क्या हो गया? E2। तो यानी अगर हम देखो E1 plus Q plus W का वैल्यू अगर E2 लिख रहे हैं तो क्या लिख सकते हैं? E2 minus E1 equal to Q plus W, और यही होता है डेल्टा E, इसी को Q प्लस W। और जो डेल्टा E है ना, कंफ्यूज मत होइएगा, यही डेल्टा U है। कहीं कहीं बुक में डेल्टा U की जगह डेल्टा E लिख देता है, इसलिए हमने E यूज किया है यहाँ कि आपको पता चल जाए कि E और U सेम है। तो ये है फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। ध्यान रखना, Chemistry और Physics में फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स में डिफरेंस है। क्यों डिफरेंस है? वर्क डन का साइन देखो, Chemistry की बात करेंगे, W क्या लिख दोगे? माइनस पीडीवी। W को तो हम तो माइनस पीडीवी लिखेंगे, और उस माइनस पीडी को इधर ले आओ, लो Physics का बन गया। देखो, क्योंकि वहां पीडीवी बन गया, उसको W लिख दो Physics को। कोई ऐसा समझ में आ गया ना तो कुछ नहीं है, चेक करो। तो ये फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स आ गया। क्लियर बेटा? देखो क्लियर। अब वापस आते हैं इंटरनल एनर्जी। देखो इंटरनल एनर्जी अपन ने यू समझ लिया, F by two N R T होता है। अब ध्यान सुनना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, समझ लेना अच्छे से तो बहुत क्लियर हो जाएगा। देखो होता क्या है, क्योंकि देखो डेरिवेशन, वैसे तो हम इसमें डेरिवेशन ही बता सकते हैं, लेकिन जरूरत नहीं है, क्योंकि अल्टीमेटली आपको चीजें याद ही करनी है ना, क्योंकि डेरिवेशन के मतलब टाइम भी नहीं है, ठीक है। सो होता क्या है, देखो if V equal to constant, V का मतलब वॉल्यूम, अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है, अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है, देन, देन ध्यान सुनना, जो du होगा, change in internal energy du, ये होता है NCVdt। du का वैल्यू क्या होता है? NCVdt। एंड ध्यान सुनना, It is valid for all ideal gas, real gas, liquid and solid, सब के लिए वैलिड है। अगर वॉल्यूम कांस्टेंट हो तो du का वैल्यू एनसीवी dt, इंटीग्रेट कर दोगे तो डेल्टा यू हो जाएगा। अच्छा क्या होता है, अगर सीवी कांस्टेंट है तो बेटा बाहर आ जाएगा, और अगर सीवी टेम्परेचर का फंक्शन दिया है तो सीवी को अंदर ले जाके इंटीग्रेट कर दो। कैसे? If CV equal to constant, तो यहां से सीवी का वैल्यू कांस्टेंट है तो इंटीग्रल ऑफ du NCV बाहर dt T1 से T2 तक, तो यहां से डेल्टा U का वैल्यू NCV डेल्टा T हो जाएगा। चेक करो, अगर क्वेश्चन में लिखा हो कि if CV is a function of temperature, suppose लिखा ही दे दिया, ठीक है, और सीवी का वैल्यू दे दिया A प्लस वी टी, कोई दिक्कत नहीं। देखो du इंटीग्रल n बाहर, सीवी की जगह A plus V T and D T, T one से लेके टी टू तक, तो ये u1 से लेके u2 तक, तो ये डेल्टा यू हो गया, और इसको लिखना n A times T two minus T one plus B T square by two ना, B by two T two square minus T one square. देख लो, चेक कर लेना, थोड़ा सा जगह कमी है, कवर कर देते हैं तो याद आ जाएगा। ये लो, चेक करो बेटा, ठीक है, ये है। तो यहां से इधर लिख देते हैं ना, जिससे कंफ्यूजन ना हो। डेल्टा यू का वैल्यू आ गया n times eight times T two minus T one plus B by two T two square minus T one square. ये लो, अगर कोई जरूरी नहीं कि फंक्शन हो, जो फंक्शन दिया हो आप रखो, उसको टी वन टी टू से लेके इंटीग्रेट कर दो, डेल्टा यू आ जाएगा। लेकिन ये फॉर्मूला कब है? जब वॉल्यूम कांस्टेंट हो। अब अगला केस आता है कि यार अगर वॉल्यूम कांस्टेंट ना हो तो, बिल्कुल एकदम से आवाज आई होगी अंदर से नहीं, कि अगर वॉल्यूम कांस्टेंट ना हो तो डेल यू क्या होगा। अच्छा आप सोचो कि आपने Chemistry में तो बहुत नहीं पढ़ा होगा, थर्मोडायनेमिक्स इस बात की तो गारंटी है, हाँ कोई कोटा से पढ़ के गया वो अलग बात है, बट बाहर पढ़ाते नहीं है बहुत थर्मोडायनेमिक्स ना, तो कुछ लोग तो कह देते हैं Physics वाले पढ़ा देंगे, और Physics वाले बेचारे रिवर्स रिवर्सिबल पढ़ा देते, इरिवर्सिबल थोड़ी ना पढ़ाते। देखो होता क्या है कि अगर वॉल्यूम कांस्टेंट ना हो तो क्या होगा। अच्छा आप सोचो, जिसको Physics में थर्मोडायनेमिक्स आती होगी, ध्यान से वर्ड सुनिएगा, Physics में थर्मोडायनेमिक्स आती होगी उसको देखो, याद करो कि आप डेल यू कोई भी प्रोसेस हो, क्या डेल यू हमेशा एनसीवी डेल्टा टी लिखते थे? चाहे आइसोथर्मल हो, चाहे आइसोबारिक हो, चाहे आइसोकोरिक हो, डेल यू हमेशा आप एनसीवी डेल्टा टी ही लिखते थे। तो है क्या कि अगर कहा जाए कि if volume not equal to constant, सोचिए अगर वॉल्यूम कांस्टेंट नहीं है, अगर वॉल्यूम कांस्टेंट नहीं है, बात जरा समझिएगा कि अगर वॉल्यूम कांस्टेंट नहीं है तो क्या होगा। अच्छा सोचो, वॉल्यूम कांस्टेंट तो एक प्रोसेस हो गया, और जब वॉल्यूम कांस्टेंट नहीं है तो इसमें सारे प्रोसेस आ गए, एक प्रोसेस को छोड़ के। भाई वॉल्यूम कांस्टेंट एक सिंगल प्रोसेस, वॉल्यूम कांस्टेंट नहीं है तो उस प्रोसेस को छोड़ के बाकी सारे प्रोसेस में कवर होंगे। तो अगर वॉल्यूम कांस्टेंट नहीं है देन इंपॉर्टेंट है, देन डीयू का वैल्यू, क्या भाई प्यास लगाई थी यार, डीयू का वैल्यू देखो एनसीवीडीटी, डीयू का वैल्यू क्या होगा एनसीवीडीटी। बोले अभी तो लिखे थे जब वॉल्यूम कांस्टेंट हो तब भी यही होगा, फिर वही लिख दिए। अभी समझो du equal to NCVDT क्या होगा, it is valid only for ideal gas. अब समझो it is valid only for ideal gas. इसका मतलब क्या हुआ कि जब वॉल्यूम कांस्टेंट था तब भी ये वैलिड था आइडियल गैस के लिए, जब वॉल्यूम कांस्टेंट नहीं है तब भी ये वैलिड है आइडियल गैस के लिए। इसका मतलब क्या हुआ कि for ideal gas, for ideal gas du is equal to NCVdt. For ideal gas du is equal to NCVdt and it is valid for all the process. Check करो, तभी आप याद करो कि Physics में du का वैल्यू NCVdt लिख देते हो हमेशा। क्यों? क्योंकि Physics में आइडियल गैस ही पढ़ते हैं। देखो क्या बताओ समझ में आया? अब Chemistry में तो लफड़ा भी है अपने साथ, Chemistry में क्या लफड़ा है, अपन रियल गैस भी पढ़ते हैं। देखो फॉर Van der Waals gas, real gas और वंडरवॉल गैस, अगर हम वंडरवॉल गैस की बात करें, समझो इफ वी का वैल्यू क्या हो, कांस्टेंट, वी का वैल्यू क्या हो, कांस्टेंट, सो du का वैल्यू NCV dt ही आएगा, याद है ना, क्योंकि वॉल्यूम कांस्टेंट था तो du equal to NCV dt always valid था। चेक करो, अगर कहा जाए कि इफ वॉल्यूम कांस्टेंट नहीं है, ये देखो, तो ध्यान देना बेटा, du का वैल्यू जो होगा, यहाँ डेल्टा u लिख देते हैं, डेल्टा u का वैल्यू जो होगा वो होगा NCV T2 minus T1, यानी ये हो गया NCV delta T minus A N square one by V two minus one by V one. ये देखो, चेक करो, देख लो भैया, ये है वंडरवॉल गैस का वैल्यू, ये देखो बहुत इंपॉर्टेंट। अभी वो यार, अभी इसका डेरिवेशन सब पढ़ाते तो बहुत देर, बहुत लंबा हो जाता, पार्शियल डिफरेंशिएशन, बहुत सारी चीजें लगती हैं। अब एक बात तुम्हें करते हैं, हम क्या करते हैं, इसको शॉर्ट करते हैं, शॉर्ट कर से क्या करते हैं जिससे आपको आसानी से चीजें याद हो जाए। समझो ध्यान से, समझिएगा बेटा क्या करना है आपको, आपको क्या करना है, यहाँ ध्यान समझना, गड़बड़ मत करना। करना क्या है कि आप क्या करो, रट लो ये फॉर्मूला, क्या, du equal to NCV dt minus A N square by V square dV। बोले ये क्या है, इंटीग्रेट कर देंगे तो डेल्टा यू का वैल्यू जो अभी लिखे थे वही आ जाएगा, NCV T two minus T one minus A N square one by V two minus one by V one. ध्यान से ये फॉर्मूला, ये फॉर्मूला, इसको क्या करो बेटा, रट लो, ये रट लो बस, इसी से सारा आंसर आएगा। कैसे? अगर आपने ये रट लिया, मान लो एक फॉर्मूला ही रटना है, सिंगल वन फॉर्मूला, अब क्या करना है, ध्यान सुनो, बोले if volume equal to constant, सोचो, अच्छा ये किसके लिए है, रियल गैस का है, वॉल्यूम कांस्टेंट, चेक करो डेल्टा यू कितना आया, चेक करो बेटा, देखो क्या delta U NCV delta T वही आ गया पुराना वाला। अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है, बताया गया था ना कि अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है तो डेल्टा यू हमेशा एनसीवी डेल्टा टी होता है। देखो अगला समझो, for ideal gas. अगर आपके पास आइडियल गैस है तो आइडियल गैस का याद करो, आइडियल गैस में जो वैन डर वाल्स कांस्टेंट होता है उसका कोई रोल ही नहीं होता, याद करो आइडियल गैस में वैन डर वाल्स कांस्टेंट का कोई रोल नहीं है, तो जीरो ही होगा। तो याद करो आइडियल गैस में डेल्टा यू क्या आ गया, NCV T2 minus T1, ये देखो चेक करो, देखो तो आइडियल गैस में वापस जो है delta U NCV delta T आ गया, देखो क्लियर। यानी आइडियल गैस के लिए अगर रियल गैस आ जाए तो ये तो हम रटे ही थे, लो आंसर आ गया। केवल एक फॉर्मूला याद रखना है आपको, बस आंसर आ जाएगा। क्या कहानी क्लियर हुई? कोई डाउट हो तो देखो, क्या भाई समझ में आ रहा है, देख लीजिए। तो ये जो है अपने को ये समझ में आया कि इंटरनल एनर्जी, अच्छा कहा जाए for ideal gas internal energy is a function of temperature only, एकदम परफेक्ट है, क्योंकि आइडियल गैस का delta U NCV delta T है, इसमें तो कुछ और आ ही नहीं रहा। तो for ideal gas, for ideal gas internal energy is a function of temperature only, देख लो, ठीक है बेटा। तो जो है अपने को इंटरनल एनर्जी का आइडिया लग गया ना, चेंज इन इंटरनल एनर्जी अपन कांस्टेंट वॉल्यूम पे कैसे निकालेंगे, वॉल्यूम कांस्टेंट ना हो तो कैसे निकालेंगे, आइडियल गैस का क्या होगा, रियल गैस का क्या होगा, ये बात की। अब हम लोग बेटा बात करेंगे <coughs> एंथैल्पी की। इसको H से डिनोट करते हैं और H इक्वल टू होता है U प्लस PV। ये आपको क्या करना है, रट लेना है, ये बाय डिफिनीशन है, डिफाइंड है, enthalpy is defined as this ना। अब होता क्या है इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पता है thermodynamics में क्या दिक्कत क्या है बेटा, thermodynamics में क्या है, टफ नहीं है, कतई टफ नहीं है, चीजें बहुत हैं, ये भी है, ये भी है, वो भी है, तो खिचड़ी जैसा पक जाता है, ठीक है। तो कोशिश करना है कि कम में ज्यादा कैसे लाएं। तो अपन ने क्या किया, एक फॉर्मूला रट लिया, H equal to U plus P V। अब अपन क्या करेंगे, एंथैल्पी में ही आठ दस फॉर्मूले हैं, अपन को रटना नहीं है, अपने को सिंगल फॉर्मूला रटना है और फिर अपने को दिमाग लगाना है। कैसे, क्वेश्चन जो दिया वैसे फॉर्मूला बना लेना है। कैसे, देखो इसमें आप क्या लिखोगे, डेल एच का वैल्यू लिखोगे del U plus del of PV, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं। क्या भाई बात समझ में आ रही है? आप कंडीशन लगाते हैं, कैसे, If P equal to constant हो। सोचो P का वैल्यू क्या है बेटा, कांस्टेंट। अगर P का वैल्यू कांस्टेंट है तो देखो क्या आएगा, डेल H का वैल्यू आएगा, ध्यान देना, del U plus P delta V। ये देखो चेक करो भाई, आपने P कांस्टेंट बोला तो P को बाहर ले लो, तो एक नया फॉर्मूला बन गया। देखो <coughs> ये देखो क्लियर। सो अपने को ये बात समझ में आई कि अगर जो है P कांस्टेंट है तो इस तरह का फॉर्मूला बना। देखो क्लियर, ठीक है बेटा। अब ध्यान सुनो, PV equal to nRT, PV equal to nRT, ये तो आपको पता ही है, ठीक है, इसका भी यूज करेंगे। अब आप ये देखो कि P डेल्टा V, अगर हमें देखें कि देखो बात जरा समझना, गड़बड़ मत करना, delta U equal to P delta V, यहां तक अपने को क्लियर हो रहा है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है ना। यहां से अगर प्रेशर कांस्टेंट है तो P डेल्टा V का वैल्यू क्या आया, <coughs> NR डेल्टा T। ये देखो चेक करो, क्लियर क्या बेटा समझ में आ रहा है, क्लियर। एक तो आया, दूसरा from first law of thermodynamics float, क्या डेल्टा U का वैल्यू Q प्लस W होता है? चेक करो, डेल्टा U का वैल्यू क्या होता है, Q प्लस W। क्लियर, कोई डाउट हो तो बोलना। अब देखो यहां से अगर हम डेल्टा U का वैल्यू रख दें, delta H equal to Q plus W plus P delta V, delta H का वैल्यू Q, W की जगह लिखोगे आप माइनस P डेल्टा V, क्यों, P कांस्टेंट बाहर आ गया, यहां से P delta V, del H का वैल्यू Q के बराबर आया। देखो डेल H का वैल्यू किसके बराबर आया बेटा, Q के बराबर। कंडीशन ध्यान रखना, प्रेशर कांस्टेंट है। अब देखो <coughs> अगर डेल H का वैल्यू Q के बराबर आया, अब क्या होता है कि एट कांस्टेंट प्रेशर जो Q होता है ये होता है NCP डेल्टा T। ये पता होगा ना बेटा आपको, कांस्टेंट प्रेशर में हीट क्या होता है, NCP डेल्टा T। तो इसका मतलब ये हुआ कि डेल H का वैल्यू <coughs> N C P delta T. ये देखो जो डेल एच है वो आया N C P delta T. अब खास बात देखो, इस, इसी क्वेश्चन को हमने कहीं यूज नहीं किया, देखो हटा सकते हो, इसको भी हटा दो, अभी कंफ्यूज हो जाओ क्योंकि ये लो कहीं यूज ही नहीं किया, देखो आप। तो इसका मतलब डेल एच का वैल्यू एनसीपी डेल्टा टी आया, तो यानी ये क्या हो गया, at constant pressure it is valid for all real gas, ideal gas, solid and liquid. ये देखो, यानी अगर प्रेशर कांस्टेंट है तो डेल एच का वैल्यू एनसीपी डेल्टा टी हमेशा होगा, चाहे रियल गैस हो, चाहे आइडियल गैस हो, चाहे लिक्विड हो, चाहे सॉलिड हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। क्या कहानी समझ में आ रही है? क्लियर है भाई? देख लो, क्लियर। ये बात अपने को समझ में आनी चाहिए। अच्छा, आप सोचो कि अगर मान लीजिए कि प्रेशर का वैल्यू कांस्टेंट ना हो, सपोज चेक करते हैं, देखिए अगर हम कहें कि मान लीजिए सपोज प्रेशर का वैल्यू कांस्टेंट नहीं है, अगर प्रेशर का वैल्यू कांस्टेंट नहीं है तो क्या होगा? तो देखो जो अपन ने एच का वैल्यू लिखा है वो तो रहेगा ही, उसमें तो कोई डाउट ही नहीं है, ठीक है। इसको साफ करते हैं। अगर कहा जाए कि सपोज कि if P equal to not constant, P का वैल्यू कांस्टेंट नहीं है, अगर P का वैल्यू कांस्टेंट नहीं है तो देखो क्या होगा, समझो जो डेल्टा H है, डेल्टा H वो रहेगा आपका delta U plus del of PV, ठीक है बेटा, बोलो क्लियर। अब देखो क्या होगा, del H equal to del U को जगह लिख सकते हैं एनसीवी डेल्टा टी। अच्छा, प्रेशर कांस्टेंट नहीं है तब भी आपने एनसीवी डेल्टा टी लिख दिया, इसका मतलब हम क्या मान रहे हैं, आइडियल गैस, यानी हमें बात करनी है फॉर आइडियल गैस। तो यहां पे डेल पीवी, तो डेल पीवी की जगह लिख दीजिए एनआरटी, आइडियल गैस है ना बेटा, तो यहां पे पीवी की जगह एनआरटी लिख दीजिए। तो डेल एच का value NCV delta T plus NR delta T, तो यहां से आ जाएगा N into delta T common ले लीजिए, तो सीवी प्लस आर। तो डेल एच का वैल्यू देखिए सीवी प्लस आर क्या होता है, सीपी, तो एनसीपी डेल्टा टी। देखो फिर से आ गया डेल्टा एच का वैल्यू एनसीपी डेल्टा टी। इसका मतलब रिजल्ट क्या आया कि for ideal gas del H equal to NCP delta T is valid for all the process. इसका मतलब ये हुआ कि for ideal gas, for ideal gas it is valid for all the process. Check करो बेटा, for ideal gas it is valid for all the process, यानी डेल्टा एच का वैल्यू हमेशा एनसीपी डेल्टा टी होगा अगर आइडियल गैस है, चाहे प्रोसेस कुछ भी हो। इसका मतलब enthalpy is a function of temperature only for ideal gas. देख लीजिएगा, क्लियर। अगर हम बात करें, देखो for van der Waals gas, van der Waals gas की बात करें, वैन डर वाल गैस में देखो डेल्टा एच का value delta U plus del of PB, ये तो हमेशा ही है, इसमें तो कोई कंडीशन होती नहीं। अच्छा, वैन डर वाल गैस का डेल एच देखो, अगर मान लीजिए प्रेशर कांस्टेंट है तो प्रेशर कांस्टेंट के लिए हम वैन डर वाल गैस के लिए भी वही होगा। अगर कहा जाए कि if pressure is equal to constant then बेटा डेल एच का वैल्यू तो एनसीपी डेल्टा टी ही होगा, चाहे कुछ भी हो, क्योंकि अपन ने पहले प्रूफ किया था। बात यह है कि इफ प्रेशर का वैल्यू कांस्टेंट ना हो, सपोज प्रेशर का वैल्यू कांस्टेंट नहीं है, तो डेल एच क्या होगा? तो डेल एच का वैल्यू देखो, डेल्टा यू याद करो, NCV delta T minus A N square one by V two minus one by V one, याद आ रहा है? ये डेल्टा यू था वैन डर वाल गैस का, और डेल ऑफ पीवी लिख दीजिए, चेक करिए। तो यहां से फाइनल रिजल्ट क्या दिखेगा आपको कि डेल्टा यू का वैल्यू आया N C V T two minus T one minus A N square one by V two minus one by V one plus del P V को क्या लिख दीजिए बेटा, P two V two minus P one V one, ये लो, ए सॉरी डेल एच है, चेक करो, del H equal to del U का वैल्यू प्लस डेल पी वी हो गया, देख लो, हो गया क्लियर। कोई डाउट हो तो बोलिएगा। अब ध्यान से, अब जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो समझिए। फॉर केमिकल रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, फॉर केमिकल रिएक्शन. अगर केमिकल रिएक्शन की बात की जाए कि केमिकल रिएक्शन के लिए डेल्टा एच क्या होगा, तो समझिएगा बेटा, डेल्टा एच का value delta U plus del of PV, ये तो समझ में आया हमारे को। डेल्टा एच का वैल्यू जो है delta U plus del of PV है, ठीक है। फॉर आइडियल केमिकल रिएक्शन में जनरली हम लोग आइडियल गैस की बात करते हैं। For ideal gas delta H का वैल्यू डेल्टा यू की जगह क्या लिख दीजिएगा, एनसीवी डेल्टा टी। एक प्यारे बच्चों, अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हों तो उनको लाइक और शेयर करें, जिससे जरूरतमंद बच्चों तक वो वीडियो पहुंच सके। और मैं बच्चों ये कहना चाहता हूं कि आप जब वीडियोस देखें तो उसमें कमेंट जरूर लिखें, क्योंकि एक एक कमेंट, आपका एक कमेंट मेरी पूरी टीम को मोटिवेशन देता है। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है बेटा कि कमेंट जरूर करें। फॉर आइडियल गैस देखो केमिकल रिएक्शन है, chemical reaction, in chemical reaction temperature का वैल्यू कांस्टेंट होता है बेटा। जब भी कभी हम केमिकल रिएक्शन की बात करते हैं तो केमिकल रिएक्शन में क्या खास बात होती है कि उसमें टेम्परेचर चेंज नहीं होता। फिर उसमें चेंज क्या होता है, मोल्स। जब केमिकल रिएक्शन होगी तो क्या चेंज होता है, मोल्स। तो क्या होता है कि डेल्टा यू जो है वो आप एनसीवी डेल्टा टी नहीं लिख सकते, ध्यान रखना। किसी भी केमिकल रिएक्शन के लिए आप डेल्टा यू का वैल्यू एनसीवी डेल्टा टी नहीं लिख सकते। बोले ये क्या है, तब लिख सकते हैं जब एन कांस्टेंट हो। अच्छा, एन कांस्टेंट कब होता है, जब आप एक पर्टिकुलर गैस का एक्सपेंशन कंप्रेशन कराते हैं। आपने कंटेनर में हीलियम भर दिया, हीलियम का एक्सपेंशन करा दिया, एन थोड़ी ना चेंज होगा, उसका टेम्परेचर चेंज होता है, ठीक है बेटा। तो यहां पे, यहां पे अपन ने डेल्टा यू लिखा प्लस डेल ऑफ पीवी की जगह एनआरटी रख दिए, ये देखो। सो डेल्टा एच का वैल्यू क्या आया, डेल्टा यू प्लस, यहां टी कांस्टेंट है, एन चेंज होगा तो delta N G R T. ये देखो बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। डेल्टा एच का वैल्यू आया delta U plus del N G R T. देख लो बेटा, चेक करो, ये केमिकल रिएक्शन के लिए फॉर्मूला काम करेगा, देख लो, क्लियर है बेटा। तो डेल्टा एच क्या होता है समझ में आ गया, फॉर्मूले क्लियर हो गए आइडियल गैस के लिए। सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला जो आया वो आया फॉर chemical reaction delta H का वैल्यू आया delta U plus del N G R T, ये देखिएगा। ओके, अब ये डेल्टा एन जी क्या है ये समझते हैं। डेल्टा एन जी जो है ये क्या है, ये बेसिकली केमिकल रिएक्शन में डेल्टा एन जी जो होता है वो क्या है, ये केमिकल रिएक्शन में अगर आपने केमिकल इक्विलिब्रियम पढ़ा होगा, sum of stoichiometric coefficient of gaseous product minus sum of stoichiometric coefficient of gaseous reactant, ये केमिकल इक्विलिब्रियम में था। यहां क्या है, delta N G final moles of gaseous product minus initial moles of gaseous reactant, ये देखिए क्लियर। अब एक बात जरा जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट इसमें आती है, क्वेश्चन बहुत आता है भाई इसमें, ध्यान रखना। इसमें क्या होता है कि जैसे मान लीजिए three A gas two B solid gives two C gas plus four D gas. अब मान लीजिए इसका जो है डेल्टा एन जी निकालना है रिएक्शन का, तो रिएक्शन का डेल्टा एन जी सिंपल, जैसे केमिकल इक्विलिब्रियम करते थे वैसे कर लो। देखो यहाँ गैस के कितने मोल हो गए छह, यहाँ गैस के कितने हो गए तीन, सॉलिड का है, सॉलिड से कोई लेना देना नहीं है, तो सिक्स माइनस थ्री थ्री आ गया। ये देखो जैसे suppose H two gas I two solid gives two H I gas, तो बेटा डेल्टा एन जी का वैल्यू टू माइनस वन वन आएगा। याद रखना सॉलिड है, सॉलिड से कोई लेना देना नहीं है, लिक्विड सॉलिड से हमें लेना देना नहीं है, हमें केवल गैस से मतलब है। चलो ये डेल्टा एन जी आ गया। अब देखो बात समझो, डेल्टा एन जी अगर आ गया, अब डेल्टा एन जी तो आ गया, अब बात जरा समझो होता क्या एग्जैक्टली में। जैसे मान लीजिए three A gas two B gas से मान लीजिए फाइव सी गैस एक रिएक्शन है, ठीक है बेटा, और इसका डेल एच का वैल्यू दिया है minus x kilojoule per mole. पहले ध्यान समझना, डेल एच का वैल्यू दिया है minus x kilojoule per mole. अगर डेल एच का value minus x kilojoule per mole दिया है, यूनिट पे फोकस करिए, इसका मतलब क्या है कि भाई minus x kilojoule per mole, mole तो इसके तीन दो पांच हैं, तो ये पर मोल, ये थोड़ा सा लफड़ा होता है ना कि यार ये पर मोल क्यों दिया, तो ध्यान से सुनिएगा, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट छुपा है इसमें। क्या जब कोई रिएक्शन दी होती है और उसका डेल एच दिया होता है, कोफिशिएंट कुछ भी हो, यूनिट हमेशा पर मोल होगा, हमेशा। क्यों? क्योंकि ये डेल एच कैसे डिफाइंड होता है? ये डिफाइंड होता है ए के थ्री मोल का, बी के दो मोल का और सी के पांच मोल का। यानी जो रिएक्टेंट प्रोडक्ट के कोफिशिएंट होते हैं उनका ये डेल एच है। अब ये हुआ कि ये पर मोल क्यों है, तो ये होता है del H minus X पर three mole of A, it is equal to पर two mole of B and पर फाइव मोल ऑफ सी, इसलिए पर मोल होता है। मतलब कभी भी रिएक्शन का डेल एच दिया हो तो ध्यान रखना कि उसके जो कोफिशिएंट है उतने मोल के लिए डेल एच है वो। क्लियर, समझ में आ गया? देख लीजिए। अब जैसे क्वेश्चन आया, क्वेश्चन आया कि H two gas plus I two gas gives two H I gas. Reaction है बेटा, डेल एच का वैल्यू दिया है minus one fifty five kilo joule per mole. Okay, del H का वैल्यू कितना दिया है? Minus one fifty five kilo joule per mole. कह रहा है if, if five moles H two and five moles I two are mixed, if 5 moles H2 and 5 mole I2 are mixed, then, then what will be the delta U naught? Clear? Delta U at temperature T. ठीक है, कुछ लिखा है, जरूरत नहीं उससे। अब आप समझिए, अब इसमें कह रहा है कि 5 मोल H2 और 5 मोल I2 अपन ने मिलाए हैं, तो 5 मोल H2 5 मोल I2 जब मिलाए तो कह रहा है भाई कि इसका जो है डेल यू क्या होगा, डेल एच आपको दिया है, डेल एच दिया है, डेल यू पूछा है। इस तरह के एग्जाम में क्वेश्चन बहुत आते हैं, अगर आप समझ नहीं आएगा तो सब गलत हो जाएगा। ठीक है, तो अपने को क्या कोशिश करनी है कि अपना एक भी क्वेश्चन गलत ना हो। ठीक है, देखो अब सबसे पहला काम आपको क्या करना है, डेल्टा एनजी निकालना है। Delta NG two minus two, delta NG कितना है, जीरो। अगर डेल्टा एनजी जीरो आया, कितना आया डेल्टा एनजी, जीरो। अगर डेल्टा एनजी जीरो आया तो क्या डेल एच का वैल्यू डेल यू आया, दिस इज इक्वल टू, ये देखो डेल एच का वैल्यू डेल यू आया, उसका वैल्यू माइनस वन फिफ्टी फाइव है। और आपको मैं बता दूं ये ए ऑप्शन में दिया होगा, आप ऐसे टिक करो, माइनस वन मिल गया। क्यों? क्योंकि जो आपने del H equal to del U minus one fifty five निकाला, ये बेटा एच टू का एक मोल आई टू का एक मोल के लिए है। क्योंकि अभी क्या बताया था कि कभी भी रिएक्शन का डेल एच दिया है, इसका मतलब होता है उसके वन वन मोल का है। और मोल कितने लिए हो? पांच पांच मोल, यानी del U for five moles H two and five moles I two equal to लिखना पड़ेगा दिस। देख लेना, कैलकुलेशन गलत हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं, तुम देख लेना। ठीक है बेटा, क्लियर समझ में आया? ऐसे करते हैं। अगला देखो, मान लो क्वेश्चन आया N2 plus three H two gives two ammonia, इसका डेल एच का वैल्यू दिया है minus x kilo joule per mole. अगर इसका डेल एच का value minus x kilo joule per mole दिया, इसका मतलब N2 का एक मोल, H two, H two का थ्री मोल, N2 का एक मोल, H2 का थ्री मोल के लिए ये दिया है। क्लियर? अब क्वेश्चन कह रहा है if five moles N2 and eight mole H2 are mixed, ठीक है, then find delta U at temperature T kelvin. ये देखिए, देखो कभी भी इस तरह क्वेश्चन आए तो आपका करना क्या होता है, बहुत आसान तरीका। सबसे पहले अपन क्या करेंगे, जो बेटा आपको रिएक्शन दी है ना, इस रिएक्शन का डेल एच दिया है, तो हम इस रिएक्शन का डेल यू निकालेंगे। हमें ये फाइव मोल एट मोल इसको अभी छोड़ दो, ये मान लो दिया ही नहीं, तो हम क्या कहेंगे कि जिस रिएक्शन का आपको डेल एच दिया है उसका हम डेल यू निकालेंगे। और डेल यू कैसे निकालेंगे, मानते हुए कि इसका एक मोल इसका तीन मोल है, यानी जो कोफिशिएंट है। सो, सबसे पहले हम क्या करेंगे कि बेटा डेल एन जी निकालेंगे। जब आप डेल एन जी निकालिएगा तो टू माइनस फोर, क्या two minus four minus two आ गया, डेल एन जी कितना आ गया, माइनस टू। ठीक है, जब डेल एन जी माइनस टू आ गया तो अब आप लिखिएगा del H equal to delta U plus del N G R T, क्या डेल्टा यू का वैल्यू और del H minus del N G R T यानी minus x plus two R T. क्या बेटा बात समझ में आई?
Minus x plus two R T ये भी ऑप्शन में होगा, लेकिन ये आंसर नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अगर N2 का एक मोल H2 का थ्री मोल लिया होता तो ये आंसर आता, लेकिन क्वेश्चन में N2 का पांच मोल H2 का आठ मोल लिया है। अब समझना पड़ेगा, यानी अपना पहला काम क्या हुआ कि पहला काम यह हुआ कि जो आपको रिएक्शन दी थी उस रिएक्शन को देख के हमने डेल्टा यू निकाला। अब क्या करो, अब देखो फाइव मोल N2 है, एट मोल H2 है। अब ये चेक करो इनमें लिमिटिंग कौन है, क्या चेक करो इनमें लिमिटिंग रिएजेंट कौन है। क्यों? मान लो N2 बहुत सारा ले लिए, अब जो लिमिटिंग होगा रिएक्शन खत्म हो गई, तो अपने को मतलब बेटा लिमिटिंग से होगा। लिमिटिंग कौन है? Five by one, eight by three, कौन लिमिटिंग हुआ? H2। तो जो लिमिटिंग आए, ध्यान से सुनना बेटा, नहीं कंफ्यूज हो जाओगे फिर आएगा नहीं। जो लिमिटिंग आए उसके कोफिशिएंट को पकड़ लो, जो लिमिटिंग आए उसके कोफिशिएंट को पकड़ लो, जकड़ लो। तो ध्यान से, तो हम क्या कहेंगे कि जो डेल यू आ रहा है इतना, ये क्या तीन मोल H2 के लिए आ रहा है, कोफिशिएंट के लिए तो आता है। This is for three mole H2, और आपको क्या निकालना है, एट मोल के लिए कितना होगा, आंसर आ गया। यानी del U for eight moles H2 equal to minus x plus two R T divided by three into eight. क्या समझ में आया? शानदार तरीका है, देखो क्लियर। सबसे पहले क्या करना है, कोफिशिएंट को देख के आप खट से निकाल लो del U del H, limiting निकाल लो, देख लो इतने के लिए इतना, इतने के लिए कितना, आंसर आ गया। क्या भाई समझ में आया कि नहीं, देख लो क्लियर। तो ये जो है आपका डेल्टा एनजी से कैसे आया ये समझो। और देखो यहां पे जो फॉर्मूला है delta H equal to delta U plus del N G R T, इसको बोलते हैं heat of reaction, enthalpy change भी बोलते हैं। Chemistry में अगर रिएक्शन हो रही है तो heat of reaction at constant pressure बोलते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। और इसको चेंज इन इंटरनल एनर्जी तो बोलते ही हैं, heat of reaction at constant volume भी बोलते हैं, ठीक है। एक बात और समझना, जैसे ए से बी रिएक्शन है, बोला 10 किलो जूल हीट निकली, मान लो ऐसे निकली, तो इसका अगर डेल एच लिखना है तो ध्यान रखना इसका डेल एच माइनस दस लिखोगे, जब हीट निकली तो ये पॉजिटिव है लेकिन डेल एच निगेटिव होता है। हीट एब्जॉर्ब किया तो फिर डेल एच क्या हो जाएगा, इसका पॉजिटिव हो जाएगा। मतलब डेल एच और हीट का जो टर्म है वो निगेटिव होता है, ध्यान रखना, ठीक है बेटा। एक तो बात समझ में, कभी constant pressure constant volume use कर ले तो आप ध्यान रखना, क्लियर है क्या भाई, समझ में आया? आप, अ, जो है वो देखना, आप forty years thirty nine years paper देखना, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। क्या ऐसे क्वेश्चन आता है कि डेल एच का value del U plus del of P V लिखते हैं। बोला डेल यू इतना है, कांस्टेंट वॉल्यूम पे रिएक्शन हो रही है, इनिशियल प्रेशर फाइनल प्रेशर दिया है, कांस्टेंट वॉल्यूम, क्या इससे लिख दोगे? देखो फॉर कांस्टेंट वॉल्यूम चेक करो, ये देखो डायरेक्ट, अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है फॉर्मूला लगा दो। पहले बताओ समझ में आया कि नहीं, क्लियर है पक्का? देख लो भाई। तो इस तरह से आप डेल एच डेल यू ये सब निकाल सकते हैं बहुत आराम से। क्या ये बात क्लियर हो गई? कैसे कैसे डेल एच निकालते हैं, कैसे कैसे डेल यू निकालते हैं, सारी कहानी आपको क्लियर हो गई, ठीक है। अब इसके बाद जो है अगर डेल एच डेल यू आ गया, अब हम लोग आगे बात करते हैं भाई, डेल एच आ गया, डेल यू आ गया, हीट आ गया, वर्क आ गया, साइन कन्वेंशन आ गया, ठीक है। अब जो हम लोग बात करने वाले हैं वो बात करने वाले हैं टाइप्स ऑफ थर्मोडायनेमिक प्रोसेस, ठीक है। थर्मोडायनेमिक प्रोसेस सीधे करते हैं, थर्मोडायनेमिक प्रोसेस। देखो थर्मोडायनेमिक प्रोसेस की बात की जाए कि थर्मोडायनेमिक प्रोसेस क्या होते हैं ना, इनका ग्राफ व्राफ कैसे होगा सब अभी समझेंगे, और वर्क डन भी साथ में ही समझा देंगे, ठीक है बेटा। सो जो है पहला प्रोसेस है आइसोकोरिक प्रोसेस, ठीक है, आइसोकोरिक प्रोसेस। अगर आइसोकोरिक प्रोसेस की बात की जाए तो इसमें कंडीशन क्या है, V का वैल्यू कांस्टेंट होना चाहिए, V का वैल्यू कांस्टेंट होना चाहिए, ठीक है। अब ध्यान सुनो, ये सबको पता है, एवरीथिंग क्लियर। अब इसमें क्वेश्चन कैसे बनाया देखना, statement one, if delta V is zero then process must be isochoric. पहला स्टेटमेंट टू, वही एजर्शन रीजन की तरह है। अब कुछ लोगों को लग रहा है कि स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आते नहीं, कभी भी आ सकते हैं। स्टेटमेंट टू, स्टेटमेंट टू ये है, इज आइसोकोरिक प्रोसेस। चेक करो बेटा, बहुत बेसिक है, तुम लोगों को भी पता होगा। फटाफट यूट्यूब में आंसर लिख के पोस्ट करना भाई क्या आंसर आया, नहीं दोनों करेक्ट हैं, करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, क्या है ना। तो ध्यान सुनो क्या करना है इसमें। करा delta V is zero then process must be isochoric and it is isochoric process. देखो इसमें तो आपको वी कांस्टेंट सीधे दिख रहा है, तो ये स्टेटमेंट टू जो है ये तो करेक्ट है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। लेकिन ये जो आप देख रहे हो स्टेटमेंट वन, ये इनकरेक्ट है। बोले इनकरेक्ट है, डेल्टा वी जीरो पढ़े थे यार, वी कांस्टेंट है तो डेल्टा वी जीरो तो होगा, सही तो है नहीं। कंडीशन आइसोकोरिक की समझिएगा, गड़बड़ मत करिएगा। कभी भी आइसोकोरिक प्रोसेस होगा तो इसमें वी का वैल्यू क्या होगा, कांस्टेंट, बिल्कुल कंफर्म, कोई डाउट नहीं, वी का वैल्यू कांस्टेंट होगा। अच्छा वी का वैल्यू कांस्टेंट होगा तो डेल्टा वी का वैल्यू जीरो होना चाहिए। एंड ध्यान रखिएगा, ये देखिए delta V zero and dV zero, dV zero मतलब हर एक पॉइंट पे वॉल्यूम कांस्टेंट होना चाहिए। जैसे वी और पी का कर्व खींचते हैं, देखिएगा, ये देखिए ए से बी जा रहा है, चेक करो, पहले बताओ इसमें वॉल्यूम कांस्टेंट है कि नहीं, जल्दी बताओ वॉल्यूम कांस्टेंट है कि नहीं। इसमें वॉल्यूम कहां कांस्टेंट है, चेंज हो रहा है, लेकिन क्या final volume initial volume same है? इसका मतलब क्या डेल वी का वैल्यू जीरो है बट डीवी, इसका मतलब ये प्रोसेस नॉट आइसोकोरिक। इसका मतलब if delta V is zero then process must be isochoric. गलत हो गया ना बेटा, डेल्टा वी जीरो तो है देखो, लेकिन प्रोसेस आइसोकोरिक नहीं है। इसका मतलब कंडीशन क्या है, अगर ये सही है तो ये अपने आप सही हो जाएगा, लेकिन ये सही है गारंटी नहीं है सही हो, यानी डेल्टा वी जीरो कंडीशन नहीं है, डीवी का वैल्यू जीरो होना चाहिए, ये कंडीशन है। क्या समझ में आया, देख लीजिए।
सो अपने को ये कहानी क्लियर हुई कि अगर डीवी का वैल्यू जीरो है तो फिर आइसोकोरिक होगा। देखिए, अच्छा, अगर अपने को आइसोकोरिक की कहानी समझ में आई कि यार आइसोकोरिक जो है समझ में आया कि भाई आइसोकोरिक ये है, तो आगे समझते हैं कि आगे क्या होना है इसमें। सो, अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है तो वर्क डन क्या होगा, ये होता है माइनस पीडीवी इंटीग्रल, तो क्या वर्क डन तो जीरो आएगा, वर्क डन क्या आएगा, जीरो। क्लियर, पहली बात। दूसरी बात देखो, इफ वॉल्यूम बढ़ रहा हो तो उसको बोलते हैं एक्सपेंशन, एंड इफ वॉल्यूम घट रहा हो तो इसको बोलते हैं कंप्रेशन, सबको पता होगा ये। लेकिन आइसोकोरिक में तो वॉल्यूम चेंज होगा ही नहीं, तो फिर क्या इसको एक्सपेंशन कंप्रेशन बोलेंगे ना, कतई नहीं बोलेंगे। तो देखो क्या बोलेंगे, क्या अगर V का वैल्यू कांस्टेंट है, if V equal to constant, then PV equal to nRT के हिसाब से क्या P प्रोपोर्शनल टू T होगा? चेक करो बेटा, चेक करो, V कांस्टेंट है, P प्रोपोर्शनल टू T है। Clear? So if T increases then process बोलते हैं isochoric heating, and if T increases then इसको बोलेंगे आइसोकोरिक कूलिंग। ये देखो, क्लियर? मतलब यहां एक्सपेंशन कंप्रेशन की जगह हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, हीटिंग और कूलिंग। देखो क्लियर, और देखो क्लियर, यहां से बात क्लियर होनी चाहिए भाई। इसके बाद की कहानी समझो क्या होना है। देखो अगर इसमें हम लोग बात करें डेल्टा यू क्या होगा, डेल्टा यू, डेल्टा यू जो है वॉल्यूम कांस्टेंट है, तो delta U NCV delta T होगा हमेशा। क्लियर? और डेल्टा यू का वैल्यू ही क्यू होगा क्योंकि वर्क डन जीरो है। ठीक है, अब हम लोग इसमें बात करते हैं ग्राफ्स की। इसके ग्राफ्स, इसके ध्यान रखना, क्वेश्चन आ जाता है, चार ग्राफ बना देगा, बोलेगा कौन सा ग्राफ आइसोकोरिक का है। तो देखो होगा क्या, हम ध्यान से, प्रेशर वर्सेस वॉल्यूम, अगर ऐसा ग्राफ है देखो, तो ये कांस्टेंट वॉल्यूम है, थोड़ी टेढ़ी हो गई होगी, बस सीधी है, ध्यान रखना। तो इसको बोलेंगे, देखो हो क्या रहा है, कांस्टेंट वॉल्यूम में प्रेशर बढ़ रहा है, तो इसको बोलेंगे ये है आइसोकोरिक हीटिंग, क्योंकि बेटा प्रेशर बढ़ रहा है, इसका मतलब P प्रोपोर्शनल टू T लिखे थे अपन, ये देखो प्रेशर बढ़ा तो टेम्परेचर भी बढ़ रहा होगा। अगर PV हो गया, अगर VT कर्व हो, देखो VT बताओ कैसे होगा, अगर ये ऐसे हो रहा है, ये देखो, यानी इसमें क्या हो रहा है, कांस्टेंट वॉल्यूम में टेम्परेचर कम हो रहा है, तो इसको कहेंगे आइसोकोरिक कूलिंग। ये देखिए, ठीक है। अब जो है पीटी कर्व, ये देखिए, ये हो गया पीवी कर्व, ये वीटी कर्व, ये पीटी का। पीटी में देखो पी प्रोपोर्शनल टू टी है, तो यहां पे ये देखो ये ऐसा होगा, पी प्रोपोर्शनल टू टी यानी y equal to M X, origin से पास होती नजर आएगी। कब? जब टी कैल्विन में है, ध्यान रखना। अगर टी, ध्यान से, सपोज पी और टी का लाइन है और टी डिग्री सेंटीग्रेड में है, तो यहां से ध्यान रखना कैसा लाइन आएगी, ध्यान से ऐसी आएगी और ये होगा माइनस टू सेवन थ्री। देखो क्या भाई कर्व समझ में आए, वर्क डन क्लियर हो गया, देख लीजिए क्लियर। अब हम लोग बात करेंगे isobaric process. Isobaric process, isobaric process में बेटा P का वैल्यू होता है कांस्टेंट, तो इससे डेल्टा P क्या होता है जीरो, एंड ध्यान रखना dP इक्वल टू जीरो, ये कंडीशन है। क्लियर है? देखिए, सो अगर हम सबसे पहले बात करें वर्क डन, वर्क डन होता है minus P D V integral, P constant है, क्या P कांस्टेंट है तो यहां से जो है V1 V2 dV, तो यहां से W का वैल्यू आ जाएगा minus P V2 minus V1, ये देखो। अच्छा, इसी को आप W की जगह देखो P V2 को लिख सकते हो NRT2, तो minus N R T two minus T one, ये भी वर्क डन होगा आइसोकोरिक का। अब ये हुआ यूज कौन सा करना है, जो इंफॉर्मेशन आपको दी हो, ये भी यूज कर सकते हैं, ये भी यूज कर सकते हैं। देखो क्लियर, तो ये आ गया वर्क डन आ गया। इसमें जो डेल्टा एच होता है वो Q के बराबर होता है और Q का value N C P delta T होता है, आपको पहले ही पता था, चेक करो।
देखो इनमें जो है ना बहुत कुछ पूछा भी नहीं जाता है, मेनली जो क्वेश्चन पूछा जाता है ना वो आइसोथर्मल और एडियाबैटिक का पूछा जाता है, लेकिन फिर भी मतलब पता तो होना ही चाहिए। अगला देखो इसमें एक तो ये वर्क डन आ गया, आ गया। अब देखो ग्राफ की बात कर लें, इसमें ग्राफ्स, सो अगर मान लीजिए पीवी कर्व है, कांस्टेंट प्रेशर की लाइन है, ये देखिए कांस्टेंट प्रेशर में वॉल्यूम बढ़ रहा है, इसको बोलते हैं हम लोग ऐसे आइसोबैरिक एक्सपेंशन। चेक करो, ठीक है बेटा। अगर पीटी कर्व हो तो देखो क्योंकि पी कांस्टेंट है तो T प्रोपोर्शनल टू V हो जाएगा, चेक करो बेटा, ठीक है। तो यानी कि P कांस्टेंट है तो T proportional to at P equal to constant, तो T प्रोपोर्शनल टू V यानी T घट रहा है तो V भी घट रहा होगा, तो इसको बोलेंगे इट इज आइसोकोरिक कंप्रेशन। चेक करो, ठीक है, पहचानना सबको आता है तो ठीक। अब देखो ध्यान से, अगर आप वीटी कर्व खींच रहे हो, वीटी, ठीक है बेटा, वीटी पी कांस्टेंट है, V प्रोपोर्शनल टू टी है, यानी क्या ये अगर कैल्विन में है, अभी बात, बात किए थे, तो यहां से ओरिजिन से पास होता हुआ नजर आएगा, ये देखो, ठीक है। और जब कांस्टेंट प्रेशर में इस तरह की लाइन होती है तो इसको ध्यान रखना बोलते हैं आइसो बार। क्या बोलते हैं? आइसोबार। ये देखो, ठीक है बेटा। अब इस पे क्वेश्चन आ चुका है आईआईटी में, क्वेश्चन आ चुका है इसमें आईआईटी में। कैसे? क्वेश्चन ये है कि बोला three isobars are drawn, VT curve, three isobars are drawn at different pressure P1, P2, P3। ठीक है बेटा, तीन आइसोबार्स हमने निकाल ड्रॉ किए P1, P2, P3 में। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ कि यहां पे अपन एक ये P1 पे आया, ये P1 कांस्टेंट है बेटा, एक ये P2 पे आया और ये एक जो है P3 पे आया, ये ओरिजिन से पास होते हुए P1, P2, P3 में तीन आइसोबार्स हमने ड्रॉ किए। क्वेश्चन पता क्या है? क्वेश्चन ये है कि find the relation between P1, P2, P3। ठीक है, three isobars, three isobars are drawn at pressure, three isobars are drawn At pressure P1, P2 and P3, ठीक है, क्लियर करो। अगर P1, P2, P3 में हमने थ्री आइसोबार्स ड्रॉ किए और आपको P1, P2, P3 में रिलेशन बताना है, तो बहुत आसान सा तरीका है, आईटी क्वेश्चन है, कुछ भी इस तरह का आ सकता है, ध्यान रखिएगा। तो करना क्या है आपको, P1, P2, P3 में रिलेशन बताना है, तो ध्यान सुनना है एक लाइन में, चाहे हॉरिजॉन्टल लाइन खींच लो चाहे वर्टिकल लाइन खींच लो। अब बोले ये क्या है, तो हॉरिजॉन्टल लाइन का मतलब कि ये हॉरिजॉन्टल लाइन हमने ड्रॉ कर दी भाई, ठीक है, सीधी लाइन है, टेढ़ी में समझ लियो। ये वी कांस्टेंट पे हमने लाइन ड्रॉ कर दी। अगर वी कांस्टेंट पे लाइन ड्रॉ की तो क्या at constant V, at constant V क्या P प्रोपोर्शनल टू T होगा बेटा? इसका मतलब जिसका प्रेशर ज्यादा उसका टेम्परेचर ज्यादा। तो समझो क्या यहां, या देखो T3, यहां T2, यहां T1, क्या यहां T3 ज्यादा है? इसका मतलब P3 का वैल्यू ज्यादा है P2 से P1। ये लो चेक करो। अब कहते मान लीजिए भाई साहब वर्टिकल लाइन खींच दो, तो अगर आपने वर्टिकल लाइन खींच दी, वर्टिकल लाइन का मतलब आपने T कांस्टेंट की लाइन खींची, T कांस्टेंट लाइन खींचने का मतलब जब T कांस्टेंट होगा तो P इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू V होगा, यानी एट कांस्टेंट टेम्परेचर क्या P इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू V, यानी जिसका V ज्यादा उसका P कम। तो क्या यहां से आप लाइन ड्रॉ करोगे तो क्या P1 वाले का V सबसे ज्यादा होगा? इसका मतलब P1 सबसे कम होगा। इसका मतलब क्या फिर से P3 greater than P2 greater than P1। क्या मेरे लाल समझ में आई स्टोरी? ठीक है, पक्का देख लो, बहुत आसान आसान तरीके हैं, ऐसे समझ लो। ये आईटी क्वेश्चन है भाई, ऐसा नहीं मजाक नहीं है, आईटी का क्वेश्चन आया हुआ क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं आईटी में। क्वेश्चन देख के शर्म आती है क्या यार पूछता है, ठीक है, लेकिन आते तो हैं, तो समझना तो पड़ेगा। क्या बेटा बात समझ में आई कि नहीं? कितनी कहानी क्लियर हो गई आपको? तो आइसोकोरिक प्रोसेस, आइसोबारिक प्रोसेस, हमने दो प्रोसेस पढ़े, उनके वर्क डन पढ़े, उनके ग्राफ पढ़े। ग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे काम आएंगे, ध्यान रखना।
प्यारे बच्चों, अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं और आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो मैं अभी आपको एक नंबर दे रहा हूं, उस पर आज ही कॉल करें, जिससे आने वाले वीडियो आपको मिल जाएं और आप उससे लाभान्वित हों। नंबर लिख लीजिए 18002121 799।